आज की इस सभा में उपस्ते रायगर नगर के सभी सम्माननिय नागरिप बंदों आज इस सभा में उपस्ते सभी सम्माननिय माताओ बहनों मैं आप सबका बहुत आभार विक्त करता हूँ कि आप यहाँ उपस्ते थें और मुझे आप से भारत स्वाब इमान के विशय में बात करने का संबाद करने का मौका मिल रहा है मैं सबसे पहले हमारे पतेंजिली योग समीटी और भारत स्वाब इमान के राइगर जिले के सभी बदादिकारियों का सभी योग सिक्षकों का बहुत आभार विर्ट करता हूँ कि उन्हों ने यह विवस्था बनाई और मुझे आपके सामने प्रस्तुत होने का मौका मिला हमारे भारत स्वाब इमान के और पतेंजिली योग समीटी के यहाँ पर पिछले तीन दिनों से आवासी शुविर का योजन हुआ है ऐसा मुझे अभी पता चला पिछले चौवीस नवंबर से और आज चौवीस नवंबर तक यह प्रसिक्षण शुगर यहाँ आयोजित हुआ इस प्रसिक्षण शुगर के सफल आयोजन के लिए मैं बहुत बधाई लेता हूँ हमारे जो प्रसिक्षण आए इस कारी में बाई शुख्षण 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 शुख् और इसमें गाओं के भी बालक बालकाओं ने भाग लिया हमारी बहन भूमि सुताब विज्या लंकार जी का विशेश धन्यवात करता हूँ कि उन्हों ने इस शुविर को आयोजन करने में बहुत सक्रिय भूमि काने भाई मैं आप सभी से भारत स्वाभिमान के विश्य में बात करने आया परभू जी ने स्वामि राम लेग जी ने भारत स्वाभिमान नाम का एक अभियान एक आंदोलन शुरू किया है पांच जन्वरी 2009 से ये अभियान शुरू हुआ हरिद्वार से और अब भारत देश के करीब 600 जिलों तक ये है आंदोलन पहुच पहुच पया इस आंदोलन में लगबग 2,50,000 योग सिक्षक संपूर निस्वार्थ भाव से काम में लगे हुए है और इस अभियान को आगे बढ़ा रहे हैं अगले दो वर्षों में 11,00,000 योग सिक्षक और इसमें जुड़ने वाले हैं और दो वर्षों के बार करीब 13,50,000 योग सिक्षक इस आंदोलन में इस अभियान में आ जाएंगे और तब हमारी ऐसी भावना है कि हम भारत के गाउं गाउं तक इस अभियान को पहुचाएंगे आपके मन में प्रश्ण होगा कि ये अभियान जो भारत के गाउं गाउं तक हम पहुचाना चाहते हैं भारत स्वाभिमान, इसका उद्देश क्या है? इसके दो उद्देश है, पहला उद्देश है भारत देश के सभी नागरिकों को स्वस्थ बनाना, निरोग बनाना, और दूसरा उद्देश है भारत की जो गंभीर व्यवस्थागत समस्याएं हैं, उनका समाधान करना. हमारे देश में आजादी के 64 वर्षों के बाद बहुत सारी गंभीर समस्याई है एक सबसे बड़ी समस्या हम मानते हैं वो है गरीबी दूसरी बड़ी समस्या है बेरूजगाई तीसरी बड़ी समस्या है हमारे देश में बढ़ती हुई महिंगाई चौथी बहुत बड़ी समस्या है ब्रष्टाचा रिश्वत पुरी और एक बड़ी समस्या है हमारे देश में बढ़ता हुआ आतंक वादनक सलवाद एक और बड़ी समस्या है भारत के लोगों पर बोने वाला अन्याय और अत्याचा ऐसी कई समस्याएं हैं हम चाहते हैं कि उनका भारत के नागरिकों के साथ में कर कोई समाधान करें तो एक तरफ भारत की समस्याओं को हल करना है और दूसरी तरफ भारत देश के सभी नागरिकों को स्वस्त बनाना है निरोगी बनाना है इनी दो कारियों को पूरा करने के लिए यह भारत स्वाविमान का अभ्यान शुरू हुआ है आपके मन न प्रशनाएगा कि भारत के लोगों को स्वस्थ और निरोगी बनाने का क्या रास्ता इसके लिए हम हर भारत वासी को योग, प्राणायाम और आयुरवेद इन तीन मार्ध्यमों से स्वस्थ बनाने की कोशिश कर रहे हैं योग और प्राणायाम और आयुरॵेद की मदद से हर भारत वासी को हम चाहते हैं कि वो स्वस्थ बन जाए उसका हर विमारी छीख हो जाए आप बूचेंगे ऐसा क्यों योग प्रणायाम और आयुरुदेद की मदद से ही हर व्यक्ति को स्वास्त क्यों बनाए इसका उत्तर ये है कि योग प्रणायाम और आयुरुदेद ही एक ऐसी चिकतसा पद्धती है जो भारतवासियों के लिए बहुत अनुकूल है और भारतवासियों की विमारियों का समाधान कर सकते हैं हमारे भारत में दो तरह की चिकतसा पद्धतियां हैं एक तो विदेशी चिकतसा पद्धती है जिसको हम अलोपैथी कहते हैं अंग्रेजी चिकतसा कहते हैं और दूसरी ये हमारी स्वदेशी चिकित्सा है जिसको हम आयूबेद और इसका सही होगी जो प्रणायां। इन दोनों चिकित्सा पर्णतियों का हम पिछले आज़ादी के 64 वर्षों से देख रहे हैं, समझ रहे हैं, अब्यास कर रहे हैं कि कौन सी चिकित्सा पर्णति जादा उप्योगत है। एलोपेथी चिकित्सा में किसी भी व्यक्ती के इलाज के लिए बहुत सारे पैसे खर्च होते हैं। एलोपेथी चिकित्सा में किसी भी व्यक्ती का इलाज किया जाता है, तो जो दवाएं खिलाई जाती हैं उसके दुश्कर नाम बहुत होते हैं। जिनको हम साइड इफेक्स कहते हैं। एलोपेथी चिकित्सा में किसी भी इलाज का संपोर समाधन नहीं वोता। कोई भी पीमारी ऐसी नहीं है जो जड़ से छीट हो जाए और एलोपेथी चिकित्सा में आजकर डाइगनोस्टिक टेस्ट का इतना बड़ा बोल बाला हो गया है कि गरीब आत्मी के लिए अब ये संभब नहीं नहीं गया हमारे भारत में एलोपेथी चिकित्सा को आदे बढ़ाने के लिए सरकार ने 64 वर्षों में लाखों करुणा रुपई खर्च किये है लेकिन ये चिकित्सा किसी भी व्यक्ती का एक भी भारतवासी का संपून निरोगी बनाने में समर्थ नहीं वो पाई हमारे भारत देश में एलोपेथी चिकित्सा के काम में लगे हुए अठारे लाख डॉक्टर्स है 36,000 हॉस्पिटल्स है 2,000 प्राइमरी हिल्ट सेंटर और कम्यूनिटी हिल्ट सेंटर है और करीब 84,000 दवाएं इस देश में बेची जाती है और इन 84,000 दवाओं को बनाने वाली करीग 23,000 कम्पनिया है और लाखों करोडों रुपए का खर्चा है फिर भी भारत से किसी भी एक बीमारी को ये एलोपेथी चिकित्सा ठीप नहीं कर पारे है हमारे देश में गंभीर बीमारियां लगातार बढ़ती चारे है उस समय हमारे देश की सरकार का ये कहना था कि ये पाँच करोडों लोग इसलिए बीमार हैं कि भारत में डॉक्टर्स कम है दवाएं कम है हॉस्पिटल्स कम है सरकार का बजट बहुत कम है जब आजादी आई थी तो मुश्किल से चिकट्सा का बजट हमारा सत्तर करोड रुपए के आसपास था तो भारत के तत्काली प्रधान मंत्री श्री जबाहरला नहरू जी का कहना था कि जैसे जैसे ही ये ऐलोपैथी चिकट्सा का प्रचार प्रसार बढ़ीगा भारत में बीमारियां और बीमार दोनों लोग कम होते जाएंगे हमारी सरकारों ने पिछले 64 वर्षों में दस लाख करोड रुपए अब तक खर्च किये एलोपैथी चिकट्सा के प्रचार प्रसार में इस दस लाख करोड रुपए के खर्चे में भारत में चक्तिस अजार हॉस्पीटल्स बने हैं अठारे लाख डॉक्टर्स तैयार हुए हैं प्राइमरी हल्सेंटर, कम्यूनिटी हल्सेंटर दो लाख से जादा बने हैं और इनमें जो नर्सिज हैं, पेरामेडिकल स्टाफ हैं बहुत सारा है जो सेवाईं दे रहा है लेकिन दुख की बात ये है कि भारत जब आजाद हुआ था तब पांच करोड लोग बीमार थे अब आजादी के चौसट साल बाद इस देश में सौ करोड लोग बीमार हमारी सरकार का एक बहुत बड़ा मंत्राले है परिवार कल्यान और स्वास्त मंत्राले उनका कहना है कि भारत में 120 करोड की आबादी में सौ करोड लोग बीमार है और सरकार के इसके आपड़े हैं जैसे 5 करोड 70 लाफ लोगों को भारत में डाइबिटीज है 4 करोड 80 लाफ लोगों को हिर्दे रोग है 8 करोड भारत वासियों को कैंसर है 12 करोड भारत वासियों को आँखों के बिल्ड बिल्ड रोग है 14 करोड भारत वासियों को दमास्तमा और ट्यूबरकुलोसिस है 17 करोड भारत वासियों को गठिया का रोग है संधिवात है और 20 करोण भारत वासियों को high blood pressure और low blood pressure 27 करोण भारत वासियों को चिकन गुनिया, viral fever, dengue, encephalitis, malaria, brain malaria, typhide, sinusitis, sinus, acibin-win-ro और सबसे खराब बात है कि भारत की लगबक 70% आबादी को एनीमिया करोगे खून की कभी, तर्ट की कभी एनीमिया का जो रोग है वो हमारी माताओं को जादा है, हमारी बेहनों को जादा है हमारे देश में कुल 60 करोड माताओं और बेहने हैं इन में से 40 करोड माताओं और बेहनों को खून की कमी है शरी तर्ट की कभी तो इतना बुरा हाल पूरे देश का है और ये हाल आज़री के 64 वर्षों में है जबकी सरकार ने पिछले 64 वर्षों में 10 लाख करूर रुपए से जादा खर्च कर दिया है चिकित्सा के लिए और स्वास्त के लिए तब इतना बुरा हाल देश का है आपके मन में प्रशन आएगा कि आखिर सरकार ने इतना सारा पैसा खर्च किया है चिकित्सा और स्वास्त पर पिछले 64 वर्षों में तो बीमारियां कम क्यों नहीं हो रही हर साल नहीं नहीं बीमारियां क्यों बढ़ रही तो इसका उत्तर है कि हमारे देश की सरकार ने ये जो पैसा खर्च किया दस लाक करोर ये सारा का सारा पैसा एलो पैथी और विदेशी चिकित्सा पर दिद्धी पर खर्च किया और एलो पैथी चिकित्सा में सबसे ज़्यादा सरकार में दवाओं का उत्पाओन बढ़ाया इस देश में आजादी मिलने के समय में इस देश में सतर दवाइँ बन थी थी आप चौरह सी हजार दवाइँ बन रही थी एस्पिरिन, डिस्पिरिन, नोवालजेन, एनालजेन, परासीटा मुल, स्टेप्टुमाइसिन, टेरमाइसिन, बेरालगन, भूटा जोन, आक्सिफिन, भूटा जोन, कुलो किनॉल, रेनिटिडिन, डाइकलो, फैनेक, ऐसी 84,000 दवाएं बन रही है, पहले सिर्फ 70 दवाएं बनती थी, अब 84,000 बन रही है, और समस्या इन दवाओं से शुरू होती ह क्या, कि ये जो दवाएं बन रही हैं हमारे देश में और हमें खिलाई जा रही है, ये दवाएं हमें और ज़्यादा बीमार बना रही है, आप बूलेंगे क्यों, क्योंकि इन सभी दवाओं के शरीव पर भयंकर नुक्सान हो रहे हैं, इन दवाओं के हमारे शरीव पर सेक प्लों तरह के नुकसान हो रहे हैं। मैं आपको कुछ नाम से बताऊं। Aspirin, Dispirin, Novalgen, Enalgene, Aspro, EcoSprin, ऐसी हजारों दवाएं हैं, जिनको भारत में Energesic Medicines कहा जाता है। Energesic Medicines के बारे में समझने के लिए आप समझिए निको के निकोक के दर्द निकों एकवाय तो आपके हैं। Aspirin आपके दर्द निकोचे कम करफे हैं वे तरह की 1000 गवाएं हैं। यह सारी गवाएं जो हम दर्द निकोक पनवारे के लिए काते हैं Exodus Project 19 तो आपके दोनो गुर्दy वेन करते हैं। हमारी गुर्दों को खराब करती है अगर आप लगातार इन दवाओं को खा रहे हैं तो आपके दोनों गुर्दे वेकार हो जाएंगे ये पक्की बात है इन दवाओं के कारण हमारे देश के लाखों लोग दुखी है पहले उन्होंने ये दवाएं खाई दर्द मिटाने के लिए अब इन दवाओं ने उनके गुर्दों को हमेशा के लिए खतम कर दे सबस्याब ये है कि गुर्दे खराब हो जाएं तो उनका इलाज नहीं है अलो पैखी एक मातर इलाज है और वो है कि नए गुर्दे लगाओं और नया गुर्दा लगाना किसी गरीब के बस में नहीं है क्योंकि साड़े तीन लाख रुपई में एक नया गुर्दा लगता है साथ लाख में दो नए गुरदे लगते हैं गरीब आदमी तो सोच भी नहीं सकता और एक दूसरा इलाज है वो है डाइलेसिस और डाइलेसिस के इलाज में इतनी पीड़ा और इतना दर्ब होता है कि कोई भी आदमी उसे परदाश्ट नहीं करता मैंने अपनी आँखों से देखा है कानों से सुना है कि जब किसी मरीज को डाइलेसिस पे हम ले जाते हैं तो वो एक ही बात बार बार दो राता है कि मुझे मार डालो ये दर्द बरदाश्ट नहीं होता क्योंकि डाइलेसिस की क्रिया में क्या होता है कि सारे शरीग का खून निकाला जाता है और उसे साफ करके मशीन के मादियं से वापस शरीग में डाला जाता है तो शरीग से खूण को निचोड ना और वापस शरीग को डालना यह बहुत ही पिला दायक काम है और इसलिए जादा मरीश टाइलिसिस को बर्दाश्ट नहीं कर पाते और वो दर्द से ही मर जाते है अब गुर्दे खराब हो जाएं ऐसी हजारों दवाएं हम खा रहे हैं और लाखों रोग इस बीमारी से परिशान है आपको मैं जानकरी दूँ कि जो एनल जैसी दवाएं हम खाते हैं एस्पिरिन डिस्पिरिन जैसी ये दवाएं दुनिया के कई देशों में बीस साल पहले बंद हो चुके अमेरिका में, कनाडा में, जर्मनी में, फ्रांस में, सुईदन में, सुथिलेंड में, डेनमार्क में, नौर्वे में, ब्रिटेन में, बेलजियम में ऐसे दुनिया के सेप्लों देशों में जो दवाएं पचास साल पहले, जो दवाएं बीस साल पहले बंद हो गई वो हमारे हाँ अभी भी बीक रही है और हमें खिलाई जा रही है एस्पिरिन ऐसी ही दवा है इस्पिरिन ऐसी ही दवा है नोगल जिन ऐसी ही दवा है एनल जिन ऐसी ही दवा है सेरिडोन ऐसी ही दवा है एस्प्रो ऐसी ही दवा है मुकाल जिन ऐसी ही दवा है ये सब दवाइं दुनिया के कई देशों में 20 साल पहले बंदो गई कई देशों में 50 साल पहले बंदो और इनके बंद करने का कारण एक मात्र की ये जुन्दों को खराब करती है किड्नी को डेमेज करती है इसलिए कई देशों में इन पर पाबंदी लगाई हैं लेकिन भारत में ये दवाएं सबसे ज़्यादा विक रही हैं और हम इनी दवाओं के कारण और ज़्यादा तक्लिफ पारें और एक उधारन बताओं हम लोग कई बार ऐसी दवाएं खाते हैं जो हमें बुखार कम करने के लिए दी जाती है एंटी पाइरिटिट मेडिसिन जैसे पैरसीटामोल जैसे गोगेरॉन जैसे निमूसलाइट जैसे निमूलाइट ऐसी सेख़़ों दवाएं हम खाते हैं बुखार कम करने के लिए ये सारी दबाओं लिवर को खराब करती है वो गुर्दों को भी खराब करती है इनके दुश्वर लीवर पर भी हो इसी तरह से हम बहुत सारी दबाओं खाते हैं एंड़ की डाइर maggis, medicine जिनको कहा जाता है जब दस्ट हो जाते है, पेचश हो जाती है डीसंट्री हो जाती है तो अक्सर हमको एक दवा खिलाई जाती है मैकसाफॉर्म, एंट्रोबायोफॉर्म और इन दोनों दवाओं से अगर हमारे दस्क ठीक नहीं हुए तो फिर और एक स्ट्रॉंग दवा खिलाई जाती है, कुलो किनॉर्म और ये सारी की सारी दवाओं मैकसाफॉर्म, एंट्रोबायोफॉर्म, पिलो किनॉर्म ये आतों में घाओ करती और आतों का घाओ अगर बढ़ दया आपका आप जिल्दी उसे ठीक नहीं कर पाए तो वो अलसर में बदलता है अलसर से फिर पैप्टिक अलसर होता है और पैप्टिक अलसर से आगे की एक मात्र स्टेज है वो कैंसर और कैंसर की बाद फिर मौत हमारे भारत के बहुत सारे लोग नहीं जानते कि जिनको आतों का कैंसर होता है जिनको पेट का कैंसर होता है अइसे 99 प्रतिशक मरीज वो है जो anti-pirotic medicine खा के मर रहे हैं anti-dayrial medicine खा के cancer से मर रहे हैं बहुत खतरनाग है ऐसे ही कुछ दवाएं हैं जिनको हम anti-hAG कहते हैं cardiovascular medicines कहते हैं हिरदय के रुपों के लिएतो दवाएं दी जाती हैं cardiovascular medicine ये समय दुश्परिनाम करती हैं खून पर आपके हिर्दय रूप को नियंद्रित करने के लिए जो दवाइं खिलाई जाती हैं वो खून को पतला करती है और खून जब जरूरत से जादा पतला हो जाता है तो थोड़ी सी भी चोट आपको लगेगी तो इतना खून निकलेगा आपके शरीज से कि आपकी खून निकलने से मौत हो सकते हैं हर साल भारत में लाखों लोग मर जाते हैं अक्सर आपने अखवारों में और टेलीवीजन पर एक खबर ये सुनी होगी कि एक्सिडेंट हुआ और मरीज को हस्पतान ले जाती ले जाते हैं उसका शरीज छूड गया मने मर गया हस्पतान ले जाते ले जाते कोई कैसे मरता है वो ऐसे मरता है कि उसको इतना खून निकल चुका होता है कि हस्पतान पहुचते समय वो मरा हुआ होता है अब इतना खून कैसे निकल गया किसी का वो ऐसे निकल गया कि उस व्यक्ति का खून बहुत पतला तो वो जमता नहीं है, और वो निकलता ही रहता है, निकलता ही रहता है, और इसमें मौत होती है, आप जानते हैं, खूं को ज़्यादा पतला होना बहुत खतरनाक है, और वो इतना खतरनाक है कि जरासी देर में मौत होती है, हमारी देश में कार्डियो वैस्कुलर मेडिसिन ऐ जिसमें खून निकलना अगर शुरू हो तो वो तुरंट अपने आप रुखता है हमारे खून का बाहर की ऑक्सिजन के साथ हवा के साथ जैसे ही संपरकाता है ब्लड का अपने आप प्लॉटिंग शुरू होता है खून रुख जाता है लेकिन जिनका खून जरूरत से ज़ाधा पतला होगाता है उनको प्रॉटिंग नहीं बोपाते हैं और वो खुन निकलने से मर जाते हैं और उन विचारे लोगों को ये नहीं पता होता कि इसका कारण वो दवाएं है जो वो खा रहें थे काडियो वैस्कुलर मेडिसिन के ऐसी हम 84,000 दवाने खाते हैं जिनको दुनिया में कोई नहीं खाता जो दवाएं अमेरिका में बंध हैं कनाडा, जर्मनी आदी देशों में वो हमें खिलाई जाएं और इनके कारण और ज़्यादा हम गवीर रूप से पीमार को हैं कई ऐसी दवाएं हैं अंग्रेजी अलोपैथी की जो आपको अंसर करती हैं एस्विटी करती हैं हाइपर एस्विटी करती हैं और आप पेट की जलन से परिशान रहते हैं बहुत सारी दवाएं हैं जो आपको गले में जलन करती हैं शरीर में पानी की कमी हो जाती हैं आपके होट्स रूप जाते हैं, आपके शरीर की नमी खतम हो जाती है, ब्राइनेस आ जाती है, ऐसी बहुत दवाई हैं। इन सब दवाऊं के दुश्परिणाम होते हैं, और दुर्भागे हम सब का ये है, कि डॉक्टर्स को ये सम मालूम होता है, लेकिन वो हमें बताते हैं। उनका ये लालच रहता है कि अगर आपको ये सारे दुश्परिणाम पता चली गए, तो आप दो दवाई ही नहीं खाऊगे, तो उनका अपना बिस्निस है, वो परिशाने में आ जाए। मैं बहुत बार भारत सरकार के मंत्रियों से ये कहता हूँ कि जब कोई दवा अमेरिका में बंद हो चुकी है, कनाड़ा में बंद है, यूरोप के देशों में बंद है, और विश्व स्वास्त संगठन में उसे बंद करने का आदेश दे रखा है, तो आप उस दवाउत कोई जवाब देते हैं लेकिन इसका सही जवाद ये होता है कि दवा बेचने वाली और दवा बनाने वाली जो कमपनियां हैं वो हमारे नेताओं को बहुत बड़े पहमाने पर रिश्वत देती घूस रिश्वत और ब्रश्टाचार हमारे देश के हर विभाग में हैं यह जिक वैसे तो सभी विभाग ब्रश्ट हैं लेकिन यह बहुत ब्रश्ट हैं इसमें क्या होता है कि दवा बनाने के लिए कोई कमपनी अमेरिका से भारत आ जाती है और वो ऐसी दवा बनाने का लाइसेंस भारत सरकार से ले लेती है जो दवा बनाने का लाइसेंस उसे अमेरिका म इस दवा को अमेरिका में बनाना और इसको बेचना दोनों जुर्म हैं अगर अमेरिका में कोई डॉक्टर किसी मरीज को विक्स का प्रिस्क्रिक्शन लिख दे ही तो इस डॉक्टर को 14 साल की जेल हो जाती है उसकी बिगरी छीन ले जाती है कारण आप पूछो के क्यों विक्स जो है जहर है इसे हम बार बार नाक में लगाते हैं सर्दी जुकाम के हिसाब से आपको मालूम नहीं है ये विक्स आपको दमा कर सकती है अस्थमा कर सकती है ब्रॉंकियल अस्थमा आपको हो सकता विक्स बार बार लगाने से इसलिए दुनि पर के पैज्ञानिकों ने इस विक्स को जहर गोशित किया है। जो जहर है विक्स वो भारत में सबसे ज़्यादा विकता है। आप राइगाड में किसी केमिस्ट की दुकान पर सबेरे से शाम तक खड़े होकर ये देखिए कि कौन सी दवा सबसे ज़्यादा विक रही है। तो वो एक ही दवा है विक्स। जो दवा अमेरिका में नहीं विक्स सकती वो भारत में हाईएस्ट सेरी मेडिसेन है। सबसे ज़्यादा विक्ने वाली तब। कारण क्या है हमारे देश की सरकार ने प्रॉक्टर एंड गेंबल कंपनी को लाइसेंस रखा विक्स बनाने का और वो धडले से बना रही है। टेली विजन के रोज उसका विग्यापन आता है जबकि कानून के हिसाब से किसी दवा का विग्यापन टेली विजन में नहीं दिया जा सकता। यह कानून है। हमारे भारत में भी यह कानून है। अमेरिका में तो है ही यह कानून है। और सरकार कुछ करती नहीं क्योंकि वो सरकार ही है जो उसको लाइसेंस दे के बैठी है और ये कैसे होता है ये पैसे की ताकत से होता है रिश्वत से होता है घूस खोरी से होता है टेलिविजन में आपको बताया जाता है कि खासी हो गई है तो विक्स की गोली लो, गले की खिच-खिच दूर करो ये अपराद है बोलना टेलिविजन के, क्राइम है, कानून के हिसाब से ये क्राइम है, क्रिमिनल एक्टिविटी लेकिन हमारे यहाँ ये हो रहा है, कारण उसका घुस, खोरी, रिश्वत, खोरी, ब्रश्टा चाथ, और वो दवा हम खरीद रहें और ये दवा भी हम जब खरीदते हैं न, विक्स तो कितनी महगी मिलती है पचीस ग्राम विक्स चालीस रुपई की है, पचास ग्राम असी रुपई की है, सो ग्राम एकसो साथ की है, एक किलो सोले सो रुपई किलो विक्स हम नाथ में लगा रहे हैं 400 रुपए किलो बादाव नहीं खा रहे, 200 रुपए किलो काजू नहीं खा रहे, 300 रुपए किलो काय का घी नहीं खा सकते, 1600 रुपए किलो की विक्स लगा रहे आपको मालूम है ये विक्स बंती किस्से है, ये बंती है पेट्रोलियम जैली से, और पेट्रोलियम जैली अगर बाजार से आप खरीदो, तो 60-70 रुपए किलो में सबसे अच्छी क्वालिटी के मिल जाती है घटिया क्वालिटी की पेट्रोलियम जैली खरीदो, 15-25 रुपए किलो में मिल जाती है, तो जो दबाँ 50-60 रुपए किलो में बजार में मिल रही है, पेट्रोलियम जैली, उसको एक अमेरिकन कंपनी 1600 रुपए किलो में बेच रही है ऐसी लूट मचा रखी है इस देश अगर आप गणित का हिसाब लिका लेंगे तो विक्स की बिक्री में इस प्रॉक्टर एंड गेंबल कमपनी को 20,000 प्रतिशत से ज़्यादा का मुनाफ़ा है और ये मुनाफ़ा आपकी जेब से लूटा जा रहा है और सरकार इस घोटा ले में शामिल है सरकार ने लाइसेंस दे रखा है आखें बंद कर रखी है कमपनी लूट रही है पूरे देश को और दवा ऐसी बेची जा रही है जो कहीं नहीं बिक्ती पूरी दुनिया हम सब लोग विदेश प्रवास पे जाते रहते हैं और कई बार महाँ के डॉक्टर्स और चिंगित साव विशयशग्यों से बाते करते हैं तो वो हेरानी से हमसे यह पूछते हैं कि भारत मीं यह कैसे संभव होता है कि एक पॉईजन मैडिसन को बेचा जाता है एक जहर दवा को बेचा जा सकता है भारत ये हमारे यां होता है और एक उधारण देता हूँ एक विदेशी कमपनी हमारे यां एक दवा बनाती है और बेजती है उसका नाम है आयोडेक्स आपने इसका विज्ञाबन सुना होगा आयोडेक्स मन ये काम पे चलिए यह आयोडेक्स नाम की दवा हर चोट और मोच के लिए आपको कहा जाता है कि आप इस्तेमाल करो दुनिया में कोई देश नहीं है जो इसका इस्तेमाल करता आयोडेक्स का अमेरिका, कनाडा जैसे सब देशों में यह बंद है 20 साल पहले बंद है लेकिन बारत में धडलले से बिक्टे हैं फाल्तू में ऐसी दवाएं हमारे याँ बहुत बिक्ते और एक उधारन देता हूँ हमारे याँ ऐसे बहुत सारे बच्चों के लिए बेबी फूड और बेबी पाउडर्स बेचे जाते हैं जो दुनिया में कोई नहीं बेचता कहीं नहीं बिक्ते हमारे देश में जो छोट छोटे बच्चे हैं उनके लिए बेबी पाउडर के नाम पर बहुत सारे ब्रेंड हैं सेरेलग है, नेस्टम है, लेक्टोजन है ये दुनिया में कहीं नहीं बिक्ते अगर आप अमेरिका जाएंगे किसी दुकान में नहीं मिलेगा या आप, यूरोप में भी नहीं हो, अमेरिका यूरोप में तो हम लोग देखते हैं कि वहां बड़े-बड़े शहरों में होडिंग्स लगाये जाते हैं और उन पर लोगों को समझाने के लिए लिखा जाता है, बेबी पाउडर नौट, बेबी किलर, वो कहते हैं कि ये बेबी पाउडर नहीं है, बच्चों को मार डाले, ऐसी चीज़, अमेरिका यूरोप में कोई अपने बच्चों को ये नहीं देता, नेस्टम, सेरेल, अकलेक्टोजन, लेकिन भारत में पता नहीं कितने परिवारो में बच्चों को ये खिलाए जाए, पैसे भी बरबाद हो रहे हैं, बच्चे भी खराम हो रहे हैं, तो ऐसा हमारे देश में ये बहुत बड़ा घटा टोप है, गोता निलबाजी, हिश्वत खोरी में, पूरा चिकितसा व्यवस्था टूबी होई है हमारी, और इस चिकितस में हैं, फाल्तु की दवाएं, इर्रेशनल, इर्रेलिवेंट मेडिसें, जहरीली दवाएं, इन सब को डॉक्टर्स आपको लिखते हैं, एक ही लालच में कि उनको कमीशन मिलता है इन दवाओं को बिखवाने में, हमारे भारत के बड़े-बड़े डॉक्टर्स को में मिलता रहता हूँ, उनकी जो प्रेस्क्रिप्सन शिलिप है, वो में इकट्टी करता रहता हूँ, हमारे पतेंजली योग पीठ में आप जानते हैं कि हर दिन करीब 2-5,000 मरीज आते हैं, और उन मेंसे जादा मरीज ऐसे होते हैं, जो अंग्रेजी अलो पैथी के चक्कर में सब बरबाद करा चुके, किट्नी खराब हो गई, लीवर डैमेज हो गया, दमा हो गया, स्थमा हो गया, अलसर हो गया, पैप्टिक अलसर हो गया, अंत में आते हैं हमारे, तो पहले कहां कहां इलाज कराया हम उनसे पूछते हैं, तो उनके प्रेस्क्रिप्सन शिलिप मैं देखता हूँ, तो डॉक्टर्स की लिखी हुई ऐसी ऐसी दवाएं देखकर मैं हैरान हो जाता हूँ, जिन दवाओं को कोई भी इमानदार और संविदनशील डॉक्टर अपने को नहीं खिला सकता, अपने घर परिवार के लोगों को नहीं दे सकता, वो दवाएं डॉक्टर मरीजों को लि परिश परिणाम है, दुनिया के इतने देशों में ये बेन है, आपने कैसे लिखा इसको, तो वो डॉक्टर्स मुस्करा के रह जाते हैं, और जो थोड़े हमारे नजली की हैं, वो कहते हैं, क्या बता हैं, भाई, कमिशन मिलता इस, और कमिशन थोड़ा बहुत नहीं मिलता चालीस परसेंट तक नहीं था, आपको शाहिद ये बात मालूम है या नहीं कि अगर आप किसी कैमिस्ट की दुकान से हजार रुपई की दवाएं खरीद रहे हैं, किसी डॉक्टर की स्लिप पर लिखी हुई, प्रेस्क्रिप्सन श्लिप पर लिखी हुई, तो उस बैसे चा चार सो रुपई डॉक्टर के पास जाएगा, ये सारे कैमिस्ट जो है ना डॉक्टर के साथ जुड़े हुए हैं, कमिशन खोरे हैं, वो दवा बेचेंगे, मुनाफ़ा आएगा, उसमें से चार सो रुपई डॉक्टर के पास पहुँच जाएगा, और ये काम और बड़े पैमाने पर होता है, जब बड़ी-बड़ी कमपनिया अपनी दवाएं डॉक्टर से लिखवाने के लिए कमिशन देती हैं, कैसे कमिशन देती हैं, बहुत सारी कमपनियां डॉक्टर को कार देती हैं, गिफ्ट में कार दे देती हैं, टेलिविजन दे देती हैं, फिल दे देती हैं, घर में ऐसी लगवा देती हैं। कई-कई कंपनियां तो डॉक्टर्व परिवारी लोगों को सुर्जलेंड घूमने का टिकट देदेती हैं। होंग कॉंग सिंगापूर का टिकिन दे देते हैं, कहते हैं जाओ खरीद दिए करके आओ, अब वो डॉक्टर जब कमपनी से कार पा जाएगा, स्कूटर मोटर साइकल लेगा, उनकी बहुत सारी सुरिदाएं लेगा, तो वो तो उनका जल खरीद गुलाम हो गया। अब तो कई कमपनीयों ने इतने खराब खराब तरीदे निकाले हैं इस रिशवत खोरी के, कि बहुत सारे डॉक्टर से हैं जिनके बेटे बेटीوں की पढ़ाई का खर्च दवा कमपनी देती हैं। डॉक्टर्स के टेली फोन का खर्च दवा कमपनी भरती है डॉक्टर्स की गाड़ी में डीजल पेट्रोल का खर्च दवा कमपनी देती है तो वो डॉक्टर वही दवा लिखते हैं जिसको कमपनी कहती है और कंपनी वो दौाई लिक्वाती है जिसमें मुनाफ़ा बहत हो और मुनाफ़ा उनी दौाओं में हैं जो सबसे खराब और रद्दी दौाई ये सारा रैकट ऐसे चलता है तो इस चक्कर में आप जो दौाई खा रहे हैं आप नहीं जानते कि उनी दवाओं से आप और ज़्यादा बीमार होते चले जाएं। आप नहीं जानते कि कितनी ऐसी दवाएं हैं जो आपके घुटने के दर्द के लिए जिम्मेदार हैं। जितनी एंटी पाइरेटिक और एंटी एनलिजसिक मेडिसिन हैं ये सब घुटनों का दर्द करते हैं। से बचो, आप बीमारी से नहीं, ये वेकार की फाल्टी एमिल्डेटिट बगाउं से बचाएं, ये दवाएं बहुत खतरनाक हैं, आपको मालुम हैं, अमेरिका जैसे देश में, अभी जो जादा इमांदार और सम्मेदंशीर डॉक्टर्स हैं, उन्होंने एक सम्मूह बनाया हैं, और अपने मरीजों को वो कहते हैं कि ट्रीटमेंट विदाउट मेडिसन, बिना दवाओं के इलाज करवाओ अपना, अमेरिका में अभी अभ्यान शुरू हो गया, कनाडा में ये अभ्यान शुरू हो गया, यूरोप के देशों में जो सेंसिटिव और इंटेलीजन हैं, वो भी यही काम में लग गए हैं, ट्रीटमेंट विदाउट मेडिसन, बिना दवा के इलाज करना बीमारियों का, आप मुझेंगे वो डॉक्टर कैसे करते हैं ये सारा काम बिना दवा के बीमारियों का इलाज, आपको खुशी होगी, आनंद होगा, कि ये सारा अभ्य यान वो योग और प्राणायाम की ताकत पे चला रहे हैं, अमेरिका यूरोप में ऐसे सेकुणों डॉक्टर हैं, जो अपने मरीजों को प्राणायाम करा रहे हैं, योग करा रहे हैं, अमेरिका यूरोप में ऐसे सेकुणों हजारों डॉक्टर हैं, जो अपने मरीजों को आ बात कर दिया है लोगों को शरीर बरबाद हुआ है पैसे बहुत बरबाद हुआ तो जब अमेरिका यूरोप में योग प्राणायाम चालू हो गया है तो भारत में क्यों नहीं करना इसलिए परंपूजनी स्वामी रामदेव जी ने भारत के एक एक गाओं के हर व्यक्ति को योग प्राणायाम सिखाने का संकल्म पिया है और इसी के लिए ये भारत स्वाविवान का अंदोलन शुरू किया आपको एक बात बताता हूँ थोड़ा आनंद आएगा आपको खुशी होगी अमेरिका में हर अविवार के दिन सारे बड़े शहरों में कोई भी खाली जगे नहीं है जहां पर प्राणायाम और योग ना होता हो जैसे ये राइगड का रामदीला मैदान है ऐसे अमेरिका में जगे जगे मैदान है पब्लिक पार्क्स कहते हैं हर अविवार के दिन लोग भरे रहते हैं उन पब्लिक पार्क्स में प्राणायाम करने के लिए कट्टे होते हैं योग करने के लिए कट्टे होते हैं और अब अमेरिका में ये हालत हो गई है कि रविवार वाले दिन जादा लोग योग और प्राणायाम कर ले जाते हैं चर्च में पूजा करने नहीं आते तो अमेरिका के चर्च में आने वालों की संख्या बहुत कम हो गई तो चर्च के जो पादृ है ना वो अब बहुत परिशान होने लगे और उन्होंने गुस्सा करना शुरू कर दिया है कि लोग चर्च में नहीं आते सब प्राणायाम करने चले जाते तो अभी अमेरिका के पादरियों ने आपस में मिलकर एक बयान जारी किया और ये कहा है कि जो लोग प्राणायाम करते हैं उनके शरीर में शैतान आ जाता है ये कहा है तो अमेरिका के जिन पादरियों ने ये बयान जारी किया कि जो प्राणायाम करते हैं उनके शरीर में शैतान आ जाता है उन पादरियों के सभू का जो मुख्य पादरी है उसको अमेरिका के एक टेलिवीजन चैनल पर बुलाया गया और उससे पूछा गया कि भाई कोई अगर प्राणायाम करता है योगासन करता है तो उसका शरीर तो पवित्र होता है और अच्छा होता है आप बोलते हो इसमें शैतान आ जाता है ये कैसे तो उसने गुस्से में कहा कि ये सब लोग हमारे चर्च में तो आते नहीं है चर्च तो खाली हो गए है और सब पार्क में प्राणायाम कर रहे हैं योगासन कर रहे हैं हमारे चर्च की इज़त कम हो रही है तो इसका मतलब उनका धर्म खत्रे में पड़ गया है योग प्राणायाम की ताकत इतनी बड़ी है जब अमेरिका में ऐसा हो रहा है यूरोप में ऐसा हो रहा है तो भारत में क्यों नहीं होना चेए क्योंकि योग प्राणायाम तो भारत की विद्या है परम पूजनिये महर्शी पतंज ली ने इसको भारत से प्रारंब किया सारी दुनिया में इस विद्या को भारत ने फैलाया तो भारत में योग प्राणाम क्यों नहीं बढ़ना चाहिए जब अमेरिका में बढ़ता है यूरोप में बढ़ता है तो आपसे भी मेरा यही निवेदन है कि आप भी योग प्राणायाम करें अपनी हर बीमारी के इलाज के और मैं आपको विलम्रता पूरवग लेकिन द्रणता के साथ ये कह रहा हूँ कि एक भी बीमारी आपकी ऐलोपैथी दवाओं से ठीक नहीं होगी सामन ने बीमारी चीक नहीं हो पाती है ऐलोपैथी मैं तो गंबीर बीमारी तो कभी नहीं होती अगर आपको सरदी जुकाम हो जाएं आप कुछ मत करो कुछ मत करो बस गरम पानी पीते रो तीन दिन में अपने आप ठीक हो जाएं लेकिन कोई ऐलो पैथी दवा अगर आपने खाई तो वो दस से पंद्रे दिन तक ठीक नहीं होगा वही चुगा यह हाल है ऐलो पैथी का तो आप ज़्यादा फालतू ऐलो पैथी दवाएं ना खाएं यह हमारा आपको संबेश है और आप अपनी जीवन में तो प्राणायाम का अपने जीवन में उव्योग करें हर बीमारी का समाधान आपको वहां में लेगा तब आप यह कह सकते हैं कि हमको तो पता ही नहीं है कौन सी दवाएं है आईरवेद में जो हमारी बीमारी को ठीक कर सकती है प्राणायाम कौन कौन से हैं जो हमारी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं तो आज मैं आपको ऐसी कुछ दवाएं बताना चाहता हूँ जो आयरवेग में बहुत अच्छी मानी जाती है और हमारे घर की रसोई में आराम से वो दवाएं मिल जाती है हमारे जो घर की रसोई है वो दवाओं का सबसे बड़ा भंडा है तो रसोई घर में जितनी दवाएं हैं और बहुत अच्छी हैं और आयरवेग में हजारों वर्षों से इस्तेमाल हो रही है ऐसी कुछ दवाएं में आपको बताऊंगा आपके पास अगर कागज है कोई डाइरी है, नोट बुक है तो आप जरूर लिख लीजे और ये दवाएं आपके बहुत काम आएंगे हमारे जो योग सिक्षक बैठे हैं वो तो जरूर लिखें क्योंकि हर दिन वो योग कक्षा में जाते हैं और हर दिन उनको इन दवाओं के बारे में कानायाम में कौन सी विधियां हैं जिन से हम हमारी बीमारियां ठीट कर सकें मैं शुरू करता हूँ डाइबिटीस से शुगर की बीमारी की जो बहुत तेजी से बढ़ रही है इस देश में पांच करोड सतर लाग भारतवासियों को शुगर हो चुकी है डाइबिटीस हो चुकी है और सरकारी आकरों के अनुसार तीन करोड को होने वाली है माने आठ करोड सतर लाग भारतवासी थोड़े दिन बाद इस बीमारी की चपेट में आ जाएंगे और ये बीमारी जो है ना साइलेंट किलर है साइलेंट किलर का माने आपको चुक्चाप मार डाले ऐसी बीमारी अगर आपको डाइबिटीस हो गई शुगर हो गई तो कभी भी आपको हर्ड डेटेक आ सकता है कभी भी कार्डियक अरेस्ट हो सकता है कभी भी ब्रेन हैमरेज हो सकता है कभी भी paralysis हो सकता है कभी भी दोनों गुर्गे खराब हो सकते है लीवर खराब हो सकता है और अगर diabetes आ गई है तो नकुन सकता तो कभी भी आ जाएगी आपों की रोशनी आपकी कभी भी चली जाएगी बहुत खतरनाफ है ये diabetes लिए इसलिए इसके वारी में गंभीरता से आप इलाज करिए इलाज क्या करना है सबसे पहले आपको पांच मिनट हर दिन करना है भस्तुरिका प्राणायाम सबेरे खाली पेट पांच मिनट आपको भस्तुरिका प्राणायाम करना है जरूर जो diabetes के परीज है और आदा घंटे के लिए करना है कपाल भाती प्राणायाम और आदा घंटे के लिए करना है अनुलोग विलो तो पांच मिनट भस्तरिका आदा घंटे कपाल भाती आदा घंटे अनुलोग विलो ये तीन प्राणायाम हर दिन करने हैं बस्रिका कैसे होता हैं आप जानते हैं आराम से आप बैठे हुए हैं और आपके हाथ की पहली उंगली को अमठे के साथ इस्पर्ष कराईए ये ध्यान मुद्रा होती है इस मुद्रा में बैठ जाईए हाथ आपके दोनों भुटनों पर होंगे और आराम से बैठकर धीरे धीरे सांस भरिये और धीरे धीरे स्वास को छोड़िये लंबी सांस भरिये और लंबी सांस छोड़िये जितनी धीमे सांस आप लेंगे और जितनी धीमे सांस छोड़ेंगे उतना ही ये प्राणायाम अच्छा होगा। जितनी गहरी सांस लेगे, जितनी गहरी सांस छोडेगे, उतना ही ये प्राणायाम अच्छा होगा। मैं एक बार इसको करके दिखाता हूँ, आपको एक ही बार में समझ में आ जाएगा। दस सांस लेते रहे चोड़ते रहे और ये पांच मिनट लगातार करना इसके बाद जो दूसरा प्राणायाम करना है आपको वो है कपाल बाती कपाल बाती में क्या होता है जटके के साथ स्वास को बाहर मिकाला जटके से फोर्स के साथ और जब आप स्वास को बाहर मिकालेंग तो आपका पेट अंदर जाना चाहिए, मैं आपको दिखाता हूँ एक ही बार में समझ में आ जाएगा, ये है कपानी बार, हर दिन आपको आदा घंटे करता है, तीसरा प्राणायाम है, वो है अनुलोंग दिलोंग, अनुलोंग दिलोंग में क्या करना है, दाहिनी नाप बंद करके बाई नाप से पूरी सास निकालना है, और फिर बाई नाप से सास बरके उसको दाहिनी नाप से निकालना है, फिर दाहिनी नाप से सास बरके बाई से निकालना है, उन बाई से सास बरके दाहिन नाप से निकाल तो आदा घंटे आप अनुलों बिलों करें आदा घंटे कबाल भाती करें और पांच मिनट करें भस्त्रिका ये तीन प्राणयाम अगर आप नियमित करेंगे तो आपकी डाइबिटीज बिल्पुल ठीक हो जाए ही गारेंटी के साथ ठीक हो जाए और लगबग देड़ से दो प्राणयाम किया अनुलों मिलों कपाल भाती और बस्त्रिका सबी के डाइबिटीज डेड़ दो महिने में ही ठीक होती है कितनी बढ़िया डाइबिटीज की ये ठीक करने की प्रफिया है कितना अच्छा ठीक है पैसा कोई खच नहीं हो रहा है शरीर को कोई दुश्परिना श्चाम नहीं हो रहा है आप रोज अपने घर में ये कर सकते है करोड़ पति आत्मी मैं कर सकता है और कमे कर सकता है श्रो तो आप ये प्राणायाम करें और आयुर्वेद की एक दवा आप उसका फॉर्मूला लिख लीजे वो आप डाइबिटीज में इस्तेमाल करें ये दवा आप घर में ही बना सकते हैं वैसे तो डाइबिटीज की दवा हमारे पतेंजली चिकतसाले में भी मिलती है, मदुनाशनी बटी कहते हैं, आप बो चाहे तो ले सकते हैं और या चाहे तो घर में ही आप दवा बना लीजे डाइबिटीज के जो घर में आप दवा बनाएंगे वो कैसे बनेगी सौ ग्राम लीजिये मैथी का दाना और इस सौ ग्राम मैथी दाने को धूप में सुखाईगे और दो-तीन दिन जवाब इसको धूप में सुखा देंगे तो इसको पत्थर में पीस लीजिये पाउडर बन जाए तो सौ ग्राम मैथी दाने का पाउडर दे लीजिये फिर एक दूसरी दवा है सौ ग्राम लीजिये तेजपत्ता तेजपत्ता हमारे घर में है आप इसको धूप में सुखा लीजिये पत्थर में पीस कर इसका पाउडर बना दीजिये तो 100 ग्राम तेज पता और तीसरी दवा है 150 ग्राम जामून की गुठली जामून का फल आता है उसे आप खाते हैं उसकी गुठली को मत फेके जामून का बीज जामून की गुठली तो जामून को खाईए और उसका जो बीज है उसको धूप में सुखा लिए और उसको सुखा कर पाउडर बना लिजे 150 ग्राम जामुन के बीच का पाउडर और चौधी दवा है बेल पत्र शंकर भगवान को जो आप बेल पत्र चड़ाते हैं वो 250 ग्राम तोड़िये और उसको धूप में सुखा कर उसको पीस कर उसका भी पाउडर बना लिजे अब ये चार दवाएं आपके पास हैं 250 ग्राम बेल पत्र के पत्ते को पीस कर पाउडर बना लिया 150 ग्राम जामुन की बीच को सुखा कर पीस कर पाउडर बना लिया सौ ग्राम मेथी दाने को सुखा कर पीस कर पाउडर बना लिया और सौ ग्राम तेज पत्ते को पीस कर सुखा कर पाउडर बना लिया ये चारों को पीस कर आपस में मिला दीजिया और एक काच की शीशी में इसको भरके रखिए बस यही दवा है डाइब चीज अब इसको खाए जाएंगे कैसे एक चम्मच पाउडर सुबह लेना है गरम पानी के साथ नाश्टा करने से एक घंटे पहले और एक चम्मच पाउडर शाम को लेना है खाना खाने से एक घंटे पहले तो सुबह शाम एक एक चपमच पाउडर लेते जाए और गरम पानी से लेना और इसको डेड़ दो महिने अगर आपने ले लिया तो ये आपके डाइबिटीज को बिल्गुल ठीक कर देगा शुगर एक दम आपकी ठीक हो जाएगा आप जान लीजे एलोपैथी में डाइबिटीज को ठीक होने की कोई गारंटी नहीं है लेकिन आयुर्वेत में योग प्राणायाम में गारंटी से डाइबिटीज ठीक होता है और लाखों लोगों का डाइबिटीज ठीक हुआ है पिछली दस वर्षों में और वो अभी अपना जीवन सामन रूम से पिता रहे मेरी आपको ये प्रार्थना है कि जो मैंने आपको बताया ये आप उन सभी को बताईए जिनको शुगर की बीमारी हो गई है डाइबिटीज उनको हो गया क्योंकि पांच करोर सब्तर लाग धारतवासियों को इसकी जरूरत है और वो अगर इससे अपना जीवन सुखी बना पाईए तो इस उनका लाव आपको भी मिलेता तो आप अगर खुड डाइबिटीज है तो अपना इस्तेमाल करें और कोई आपके परिचित पित्र है उनको भी बताएं इस पूरे चिकित सागो करते समय बस एक ही सावधानी आप रखें चीनी मत खाईए चीनी खाना बन करते डाइबिटीज का इलाज करते समय आप ये आईरुवेद की जो और शबी खाएंगे इसमें आप चीनी मत खाईए दस इतना ही सावधानी रखेंए आप बोलेंगे चीनी में क्या समस्या है चीनी ही तो सबसे बड़ी समस्या है मैं आपको एक पुरानी जानकारी देना चाहता हूँ कि जब से भारत में चीनी आई तबी से ये डाइबिटीज आई आपको मालूम है भारत में शुरू कराई थी इसका उत्पादन अंग्रेजों के पहले भारत में कोई चीनी खाता नहीं था चीनी कोई बनाता भी नहीं था हम सब भारत्वासी गुड़ खाते थे बूरा खाते थे खांड खाते थे चीनी कोई नहीं खाता था एक भी दुनिया की अच्छी चीज चीनी में नहीं है जैसे मैं आपको उधारन दू हमारे शरीर के लिए काम आने वाले कई तरह के सूक्ष्म पोशक तत्त होते हैं जो हम भोजन के द्वारा प्राप्त करते हैं चीनी में एक भी सूक्ष्म पोशक तत्त तो नहीं जिनको अंग्रेजी में हम माइक्रो न्यूट्रियंट्स कहते हैं मैक्रो न्यूट्रियंट्स कहते हैं वो एक भी चीनी में नहीं है चीनी में कैल्शियम नहीं है चीनी में आईरन नहीं है चीनी में पोटेशियम नहीं है, चीनी में सोडियम नहीं है, चीनी में कुछ नहीं है, ना मेगनीशियम है, ना मेगनीज है, एक भी चीज जो शरीर के काम आती है वो चीनी में नहीं है, चीनी में ना प्रोटीन है, चीनी में ना विटेमिन्स है, चीनी में ना कोई मिनरल है, ना उसमें vitamins है, ना protein है, ना mineral है, कुछ है ही नहीं उसमें, खाली उसमें मीठापन है और कुछ है, और दुर्भाग से चीनी का जो मीठापन है, वो आपके शरीर के काम का नहीं है, ये जो चीनी का मीठापन है ना, इसको विग्यान और तक्नीकी की परिभाशा में सुक्रोज कहते, ये जो सुक्रोज है, ये शरीर को हजम नहीं हो पाता, तो चीनी जो खाते हैं, इसका मीठापन आपके शरीर में हजम नहीं हो पाता, फिर क्या होता है, आप जो चीनी खाते हैं, उसका मीठापन आपके खून को गाड़ा बनाता रहता है और खून जैसे जैसे गाड़ा होता जाएगा उसमें कॉलेस्टरॉल बढ़ता जाता है और कॉलेस्टरॉल बढ़ गया तो एक सो तीन खतरना बिमारियां आपको आएंगी आपका मुटापा बढ़ेगा, दजन बढ़ेगा हाई ब्लड प्रेशर हो जाएगा डाइबिटीज शुगर तो होने ही वाली है थोड़े दिन में घुट्टों का दर्द आएगा कमर का दर्द आएगा, कंदे का दर्द आएगा बहुत जादा दिन तक अगर आप ये जहिलते रहे तो कितनी खराब होगी, लिवर डैमेज होगा 103 खतरनाग बिमारियां आती हैं चीनी के कारण इसलिए चीनी तो बंद ही करना है आपको जो डाइबिटीज के मरीज है वो तो तुरंद बंद कर दे और जो स्वस्थ हैं और हमेशा स्वस्थ रहना चाहते वो भी चीनी खाना बंद करें फिर आप बोलेंगे जी क्या खाएं घुड़ खाओ ना घुड़ देखो आप सीधी सी बात समझ लो एक मीठापन ऐसा है जो भगवान ने बनाया इश्वर ने बनाया और एक मीठापन ऐसा है जो आदमी ने बनाया ये चीनी वो है जो आदमी बनाता है और ये गुड़ का मीठापन है जो भगवान ने बनाया गुड़ कहां से आया गन्ने के रस में से आया अब गन्या तो भगवान ने बनाया उसमें रस भगवान ने दिया और गुड़ में क्या होता है गरम करते हुए गन्ये का रस गुड़ बन जाता है हम उसमें कुछ नहीं मिलाते बस थोड़ा गुड़ को साफ रखने के विए गन्य के रस में दूद मिला दिया जाता है दूद जो आप पीते हैं या भिंडी होती है ना भिंडी भिंडी का रस मिला देते हैं तो गुड़ बनाना माने वही जो ईश्वर ने दिया आप उसी को खा रहें चीनी जो है ना ये बहुत खतरनाक है ये बनती तो गन्ने के ही रस्से हैं लेकिन इसमें जितने केमिकल्स डालने पड़ते हैं वो सब शैतान के बनाए हुए शैतान मने ही सब आपको मालूम है बिना सलफर के चीनी नहीं बनती सलफर दुनिया का सबसे खतरना केमिकल है जो शैतान ने बनाया पताए ये सलफर किसलिए बनाया ये बनाया गया बम और पठाखों के लिए ये दिवाली पर हमारे घरों के बच्चे जो पठाखे चलाते हैं इन सभी पठाखों में सलफर ही होता है गंधक जिसको हम कहते हैं गंधक के मसाले से सारे पठाके और बंबनते हैं उसी गंधक के मसाले से चीनी बनते है और अगर आप चीनी खा रहे हैं तो समझ लो बंब पठाकों का मसाला खा रहे हैं अब ये आप खाओगे चीनी के साथ सन्फर जाएगा पेट में और ये जहर के रूप में जमा हो जाएगा खून और आपको सैक्डो तकलीफ करेगा इसलिए इसे ना खाओ तो अच्छा है और एक सबसे बड़ा कारण है चीनी नहीं खाने का कि ये चीनी बनती है चीनी मिलों में शुगर मिल और सारी भारत की शुगर मिल भारत के सबसे बेईमान और भरष्ट मेताओं की भारत की राजनीत में जो सबसे ज़्यादा बेईमान हरामी और लालची नेता है उनी की चीनी मिले हैं पूरे देश आप अगर घूमो पूरे भारत में तो सबसे ज़्यादा चीनी मिले महाराश्टों और महाराश्टों के सबसे ज़्यादा बेइमान और हरामी नेता उनके मालिक हैं चीनी में फिर करनाटक में, फिर आंद्र प्रदेश में, फिर तमिलनाडू में, उत्र प्रदेश में, सारे बेइमान नेताओं की राज़नी तिन्ही चीनी मिलों से चलती है। इसका मतलब है कि जब भी आप चीनी खरीदोगे, तो उसका पैशा किसी ना किसी बेईमान और भष्वनेता की जीम में ही जाएगा। इसका माने, आप चीनी खरीद कर बेईमान और भष्वनेताओं की ताकत बढ़ा रहे। और फिर आप भृष्टा चार ख़तम कैसे करोगे इस देश का इसलिए ये चीनी खाना तुरन बंद करते हो फिर क्या खाओ गुड़ खाओ गुड़ गुड़ बनाते हैं हमारे देश के गरीब किसान अगर आप गुड़ खा रहे हो तो आपका पैसा किसी न किसी गरीब किसान के पास जा रहा है और वो किसान की गरीबी दूर करने में काम आ रहा है तो आप गुड़ खाओ ताकि पैसा गरीब किसानों के पास सीथा जाए और गुड़ में फाइदा क्या है गुड में सबसे ज़्यादा केलशियम है जो हमारे शरीर को हड़ियां बनाने में काम आता है केलशियम से हड़ियां बनती है केलशियम से खून बनता है केलशियम से ये मास बनता है केलशियम से ये पूरा शरीर बनता है गुड में भगवान का दिया हुआ भरपूर केल्चियम है गुड में और एक दूसरा केमीकल है फॉस्फॉरस ये केल्चियम फॉस्फॉरस की मदब से हड़ियों को मच्बूत बनाता है और गुड में भरपूर फॉस्फॉरस है गुड में बहुत बड़ी मात्रा में मैगनीशियम है, मैगनीज है, पोटेशियम है, सोडियम है गुड हर तरीके से शरीर के लिए लाब करिए तो आप गुड खाओ, चीनी घर से हटाओ चाए पीनी है तो गुड की पियो, दूद पीना है गुड से पियो, दही खाना है गुड का खाओ हलुआ बनाना है तो गुड का बनाओ, लड़ो बनाने है गुड के बनाओ, पेड़ा बनाना है, मिठाई बनानी है गुड की बनाओ हर चीज गुर से बनती है और आप तो बहुत भागिशाली है कि आपका इलाका उडीसा बंगाल से लगा हुआ है और ये उडीसा बंगाल में भारत का सबसे बहतरीन खजूर गुर बनता है उडीसा बंगाल में भारत का सबसे बहतरीन ताड गुर बनता है तो आपको खजूर गुड़ भी मिलता है, ताड गुड़ भी मिलता है, आपको गन्य के रसवाला भी गुड़ मिलता है, तो आप तो बहुत भागिशाली है, तीनों तरह के गुड़ आपके यहां मिलते हैं, तो आप यही गुड़ खाओ, इससे शरीर भी स्वस्त रहेगा, और भारत के किसानों को मदद मेरेगी। मैंने एक दिन हिसाब निकाला था, सारे भारतवासी मेरी इस विदम्र अपील को अगर माल लें, चीनी खाना बंद कर दें, तो एक साल में जितने रुपई की चीनी हम खा रहे हैं, इतने ही रुपई का गुड़ खाना शुरू कर दें, तो पंद्रे करोड किसानों को हमेशा के लिए हम करोड पती बना सकते हैं, जो गन्ना पैदा कर रहे हैं और गुड़ बना कर देश को दे रहे हैं, आपको मालूम हैं, ये जो चीनी मिल चलाने वाले बेईमान नेता हैं, ये करते क्या हैं, किसानों से जबर जस्ती गन्ना ले लेते हैं, और दो दो तीन तीन साल तक उनको पैसा ही नहीं देते हैं, गन्ना ले लेते हैं पैसे नहीं देते हैं पैसे तीन साल बाद चार साल बाद पाच साल बाद बिचारे किसान भटकते रहते हैं फिर मैं किसानों से कहता हूं कि आप इनको गन्ना देंजें क्यों हो तो किसान मुझे कहते हैं कि इन वहीमान नेताओं ने कानून बना रखे हैं कि जिस इलाके में चीनी मिल खुल गई है वहां के आसपास के सारे किसान अपना गन्ना उसी चीनी मिल को देंगे नहीं तो किसानों को पुलिस पकड़ती हैं परिशान करती हैं लाठी चार्ज भी हो जाता है उनके साथ और ये सारे चीनी मिलों में कई-कई सालों से किसानों के पेमेंट होके हुए पड़े है तो आप इन चीनी को खाकर शरीर को खराब मत करिए किसानों को बरबाद मत करिए इसलिए मैंने कहा गुड़ खाईए अपना शरीर अच्छा बनाएए वारत के किसानों की भी मदद करिए एक आखरी छोटी सी बात मैं आपको याद के लिए कहना चाहता हूँ आप इसको हमेशा सब को कहिए आप खाना खाए और खाने के बाद पीछे से थोड़ा गुड़ जरूर खाए ये गुड़ जो है ना खाने को पाचन को जल्दी कराता है मानिए खाना जल्दी हजम होता है अगर आप गुड़ खाते हैं आप खाना खाएए लंच या डिनर दोपैर का या रात का और पीछे से थोड़ा गुड़ खा लीजे तो सारा खाना आपका लगबग खाना खाना हजम होने का मतलब आप जानते हैं उसका खून में बदल जाना जो कुछ भी हम खाते हैं इसी का खून बनता है तो खाना खाएंगे हजम हुआ खून में बदल गया चार गंटे में ये काम होता है गुड़ की मदद से अब दूसरी बात याद रखिएगा कि अगर खाने के बाद आपने एक चम्मचीनी खा ली तो ये खाना कभी भी हजम नहीं होगा पताये क्या होगा ये एक चम्मचीनी खाने को हजम नहीं होने देगी क्यों नहीं होगा खाना हजम आप पूछोगे ये प्रश्ट, बात ऐसी है कि चीनी जैसे ही हम खाते हैं, हमारे पेट का जो जठर अगर एपिगैस्ट्रियम है, वो अमली हो जाता है, एसिडिक हो जाता है, और जठर अगर एसिडिक हुआ है, तो फिर खाना हजम नहीं हो पाता, खाने को हजम होने के लिए जठर को, एपिगैस्ट्रियम को छारी होना चाहिए, एलकलाइन होना चाहिए, चीनी खाते ही वो ऐसिडिक हो जाता है, फिर क्या होता है कि खाना हजम नहीं होता, फिर वो खाना सड़ता है, सड़ा हुआ खाना कॉलेस्ट्रॉल में बदलता है, और वो कॉलेस्ट्रॉल एक का शरीर बहुत हल्का हो जाएगा, जितने लोगों का वजण बढ़ा हुआ है, वो सब अपने य kolay जाहेगा, जिनके घुट्नों में दर्द है चीनी बंद करते ही ये दर्द कम हो जाएगा, जिनका है VP है MP कम होगा, जिनकी शुगर बढ़ी है शुगर कम होगी हर बीमारी आपकी ठीक होना शुरू हो जाएगी तो चीनी छोड़ें गुड़ खाएं ये मेरा निवेदन है और डाइबिटीज के मरीज तो तुरंत करें इस काम को जो डाइबिटीज नहीं है जिनको वो भी खरें ताकि भविश्य में आपको ये बीमारी बात करें जो है हाई ब्लड प्रेशर डाइबिटीज की बात मैंने की अब हाई बीपी की बात करें हाई ब्लड प्रेशर बीमारी को ठीक करने के लिए तीन प्राणायाम बहुत जरूरी है पहला वही भस्तर का दूसरा कपालवाती तीसरा अनुलों गिलों तो ये तीनों प तरवा है दाल चीनी, आदा चम्मच दाल चीनी पाउडर रोज शहद में मिलाके गरम पानी के साथ खाएं, आदा चम्मच दाल चीनी पाउडर आदा चम्मच शहद दोनों मिलाएं और गरम पानी के साथ खाएं, और अगर आपको डायबिटीज है तो दाल चीनी पाउडर खा बहुत जल्दी ठीप होगा। दाल चीनी हाई बलड प्रेशर की बहुत अच्छी दवा है। एक दूसरी दवा है हमारे घर में हाई बलड प्रेशर के लिए। वो है मेथी का दाना। आप मेथी दाना ले लें आदा चमच और एक गिलास गरम पानी में रात को डाल दें। रात वर इसको पड़ा रहने दें। सुबह सुबह उस पानी को पी लें खाली पेट और मेथी दाने को चबा के खालें। इससे भी आपका हाई ग्लड प्रेशर बहुत जल्दी ठीक होगा। तीसरी एक दवा है आपके घर में हाई ग्लड प्रेशर के लिए। उसका नाम है अरजुन की चाल। अरजुन चाल बजार में भी मिल जाती है। 20-25 रुपए किलो आती है। इसको धूप में सुखाकर पत्थर में पीस लें। आदा चम्मच अरजुन चाल पाउडर एक कप पानी में डालकर खूब गरम कर लें। और उसको फिर पी लें। ठंडा कर लें। इससे हाई ब्लड प्रेशर बहुत जल्दी ठीक होता है। और अरजुन की चाल के पाउडर से हिर्दय रोग भी ठीक होते। जैसे आपके हिर्दय में कहीं ब्लॉकेज आ गया। आर्टवीज में ब्लॉकेज आ गया। अब आप उसके लिए एंजियो प्लास्टी ऑपरेशन कराएंगे तो दो लाग खर्च होगा। और यही काम आपका अरजुन की चाल का पाउडर कर देगा बिल्कुल मुफत में। आदा चमच अरजुन चाल पाउडर एक कप पानी में खूब गरम करके इसको चाई की तरह से रोज सुवए पी लेंगे। तो चार-छे मैने में आपका ब्लॉकेज भी निकल जाएगा। हाई बीपी तो ठीक होगा यह, ब्लॉकेज भी ठीक होगा। कॉलेस्टरॉल भी ठीक होगा, ट्राई गिलिस्राइट्स ठीक हो जाएंगे आपके। यह अरजुन जो है ना, अरजुन की छाल, यह कमजोर दिल वालों की सबसे अच्छी दवाएं। कई बार आपको डॉक्टर अगर ऐसा कहता है कि आपका दिल बहुत कमजोर है, तो आप जरूर इस अरजुन की छाल का उप्योग करें। और एक दवा बताता हूँ आपको हाई बीपी की बहुत अच्छी लौकी का रस पियें। एक कप लौकी का रस हर दिन सबेरे खाली पेट पियें। नाश्ता करने से एक गंटे पहने। और इस लौकी के रस में पाँच्छे पत्ते धनिया के, पाँच्छे पत्ते पुदीना के, पाँच्छे पत्ते तुलसी के, पीस के जरूर डालें। और तीन चार काली मिर्च ये सम मिलाके फिर आप लौकी का रस पियें। तो हाई ब्लड प्रशर भी ठीक होगा इससे, शुगर भी नॉर्मल होगी इससे, और आपके हिर्दय के रोग भी ठीक होगे। कॉलेस्ट्रॉल भी ठीक होगा, मुटापा भी गटेगा, शरीर हलका हो जाएगा आपका। और एक अच्छी दवा बताता हूँ आपको हाई ब्लड प्रशर के लिए, वो भी आपके घर के आसपास मिल जाएगी, उसका नाम है बेल पत्र के पत्ते, बेल पत्र का जो पेड़ है, उसके पत्ते जो हम शंकर भगवान को चड़ाते हैं, आप सभी पहँचानते हैं उसको तो बेल पत्र के पांच पत्ते ले लें, पत्थर में पीस लें, इसकी चट्नी बन जाएगी और इसको एक गिलास पानी में डाल कर इतना गरम करें कि पानी आधा हो जाएं, फिर इसको ठंडा करके पियें, ये बेल पत्र के पत्ते का काढ़ा है, इसको आप हर दिंग पिये तो हाई ब्लड प्रेशर सबसे जल्दी ठीक होता है जो लोगों को 20-20 साल से हाई ब्लड प्रेशर है उनको आप कहिए कि ये बेल पत्र के पत्ते का काढ़ा पिये और प्राणायाम करें देड़ दो महिने में उनका बिलकुल ठीक हो जाएगा जो 20 साल से है वो बीमारी मेरा निवेदन है कि आप सभी शंकर जी को जब पूजा करते हैं और बेल पत्र उनको चड़ाते हैं तो ये बेल पत्र मंदर में ना छोड़े शंकर जी को इस पर्ष कराके वापस ले आए और इसकी हाँ इसकी दवा बना के खाए क्योंकि आप शंकर जी के मंदर में पच्रे के डुब्बे में फेक देता हर सूमवार को हजारों मीट्र टन बेल पत्रे बरबाद होते हैं इस देश और मैंने इसका सोचा एक दिन हिसाब कि जितने शंकर मंदिर हैं और जितने बेल पत्र के पत्ते चढ़ाई जा रहे हैं और हम वो बेकार ना करें उतने ही पत्तों से वारत के 20 करूल लोगों का ब्लेड प्रशर ठीक किया जा सकता है तो अब आपको मंदिर की पूजा के पध्धती में थोड़ा बदलाव करना है शंकर जी के मंदिर में जाएए बेल पत्र चढ़ाईए लेकिन शंकर जी को इस पर्श कराके वो बापस ले आएए वो शंकर जी का प्रसाद है और उसको आप चबाके खा लिजे और पीचे से गरम पानी पी लीजे तो आपका मुटापा कम कर देगा बीपी कम कर देगा, शुगर कम कर देगा, कॉलेस्टरॉल कम कर देगा, ट्राइगलिस्राइट कम हो जाएंगे इतनी मीमारी अकेले बेलपत्र से ही हो जाएगी ठीका और अगर यहाँ कोई मंदिक के पुजारी बैठे हैं तो उनको तो निवेदन है मेरा कि जितने बेलपत्र मंदिर में आते हैं उसको धूप में सुखा लें और उसका पीस के पाउडर बनवालें और मंदिर में आने वाले हर भक्त को पुडिया बना बना के वो बेलपत्र के पाउडर के देगा शंकर जी ने ये आपके लिए दिया है शंकर जी को तो कोई high BP नहीं है ना low BP है ना उनको diabetes है ना उनको cholesterol है ये आपके लिए दिया है और हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि ईश्वर को जो अर्पित होता वही प्रसाद है तो बेलपत्र ही प्रसाद है आपके आगे चलें और एक अच्छी दवा है हमारे घर में high blood pressure के लिए वो है गाय का मूत्र ये जो देशी गाय होती है भारतिय गाय है इसका आधा कब ताजा मूत्र रोज सुबह खाली पेट जो भी पी लेगा उसी का high blood pressure ठीक हो जाए और देशी गाय के मूत्र से शुगर भी ठीक होती है प्रसाद बिदमा ठीक होता है देशी गाय का मूत्र पीने से ब्रॉंकिलस ठीक होता है देशी गाय का मूत्र पीने से tuberculosis ठीक होता है PB बहुत खतरनाक रोग है ये ठीक हो जाता है तो आप देशी गाय का मूत्र जरूर पी सकते हैं ये गुटने का दर्द, कमर का दर्द, कंधे का दर्द, जोडों का दर्द, स्पॉंडलाइटिस सब ठीक हो जाता है अद्बुत औशदी है, देशी गाय का मूत्र तो आप उसे भी पी सकते हैं आपके गर के आसफास जहां भी देशी गाय है आप ले सकते हैं बस इसमें सावधानी रखनी हैं दो पहली सावधानी है कि जिस गाय का मूत्र लेंगे वो देशी होनी चाहिए जर्सी नहीं हो जर्सी, होलिस्रियन, फ्रीजियन जो विदेशी गाय है उसका मूत्र कभी भी ना पिये और दूसरी सावधानी कि गाय जब गर्भवती हो तब उसका मूत्र ना पिये जब गाय गर्भावस्था में होती है ना उस समय उसका मूत्र पीने लायक नहीं होता इसका मतलब है गाय की जो बच्छडी है कुमारी गाय उसका मूत्र कभी भी पी है वो सबसे अच्छा है सबसे ज़्यादा सुरक्षत और यह देशी गाय का मूत्र है न यह कई बीमारियां जो ठीक करता इसमें से कुछ बीमारियों को याद रखें यह जो कुमारी गाय देशी गाय बच्छडी का मूत्र एक एक बून अगर आँख में डाल दिया जाए ताजा तो आँखों के सभी रोग ठीक करता है आँखों में मोतिया बिंद है वो ठीक हो जाता है आँखों में काला मूतिया है वो ठीक हो जाता है आँखों में रेटिनल डिटेच्मेंट है वो ठीक हो जाता है आँखों में रात को दिखाई नहीं देता वो ठीक होता है जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहते है कई लोगों को आखों से दिन में दिखाई नहीं देता डे ब्लाइंडनेस वो ठीक होती है कई लोगों को रंगों का अंतर पता नहीं चलता आखों में वो बिल्कुल ठीक होता है गो मूत्र से मैंने जो आखों की बीमारियों के नाम लिये न इसमें सबसे खराब बीमारी है रेटिनल डिटेच्मेंट ये कहीं ठीक नहीं होती अमेरिका भी चले जाओ तो बहुत मुश्किल होता है इसका ठीक होना लेकिन ये गाई के मूत्र से बिल्कुल ठीक हो जाती है और करना क्या है कुमारी गाई का बचली गाई का एक-एक मून मूत्रा आँख में डालना ताजा सबेरी और वो ड्रॉपर आता है ना उसकी मदद से डालना बहुत अच्छा इलाज है कान में अगर कोई बीमारी है आपके कान में जैसे कान से सुनाई कम देता है कान में हर समय आवाज आती है हम ऐसे करके आवाज आती रहती है या कान से मवाद निकलता है गंदगी निकलती है कान में फोड़े फुंसी हो जाते है ये सब बीमारीों के लिए गो मूत्र डाली है कान में बिलकुल ठीक हो जाता है बहुत तेज दर्द हो रहा है कान में तो एक बून गाय मूत्र डाल दीजे तुरंत दर्द बंद हो जाता है कान के बहुत अच्छी दवा है ये कान के सिर में दर्द है माथा दर्द है माईग्रेन है इसकी बहुत अच्छी दवा है गाय का घी गाय घी को हलका गरम करके एक एक बून दोनों नाक में डालके रात में सो जाईए तो सिर दर्द सभी ठीक होगा माथा दर्द सभी ठीक होगा और ये गाए गी को अगर आप नाक में डालते हैं ना तो इससे नीद बहुत अच्छी आती जो लोगों को रात में नीद नहीं आती, अनिद्रा की बिमारी है, उन सब को बोलिए के गाई घी نाक में डालके सों. कई लोग ऐसे हैं जो रात को सोते समय नाक से आवाज निकालते हैं, Sंगीत निकालते हैं, और उनका संगीत विचितर विचितर तरह का होता है. जो सोते हैं ना वो तो मस्ती से सोते हैं उनके पडोसी हमेशा परेशान होते हैं तो ऐसे लोगों के लिए सबसे अच्छी दवा है गाय घी गाय घी को हलका गरम करें रात में एक एक पून नाक में डाल के सो जाएं नाक से अवाज आना पिल्कुल बंद हो जाता है गाई गी और एक बीमारी में काम आता है जब नाक में किसी को हर समय छीनक आती रहती है जुकाम होता रहता है नाक से पानी आता रहता है तो गाई घी बहुत अच्छी दवाई हलका गरम करिए नाप में डालिये सो जाएए एक बहुत खराब बीमारी है साइनस साइनोसाइटिस उसकी भी दवा ये गा öğ गी ही है साइनस ठीक हो जाता गा öğ गी से और एक खराब बीमारी या हो जिनको स्नुफी लिया ज़ाद है माने सरदी खासी होती ही रहती है हर समय तो वो गाएगी डालें ठीक होता है बहुत जल्दी ठीक होता है और गाएगी एक बहुत अच्छे काम में आता है जब किसी को brain stroke हो जाए paralysis हो जाए, brain hemorrhage हो जाए और सिर में, brain में कहीं खून जमा हो जाए, ठकका तो गाएगी उसको सबसे जन्दी निकालता है गाएगी नाख में डालते रहिए बहुत अच्छी दवाएगी गले की कुछ बीमारियों की बात करें गले में infection होता है tonsillitis की बीमारी होती है इसकी सबसे अच्छी दवाएगी हल्दी हल्दी ले लीजिये आदा चम्मच और direct इसको मुझ में अंदर खोल कर गले पर डालते जी मुझ खोलिए चम्मच में आदा चम्मच हल्दी भरिए और अंदर ले जाके उसको गले में डालते जीये और मुझ बंद करके थोड़ी देर बैठ जाएगी तो ये हल्दी लार के साथ गले में नीचे आएगी और एक ही खुराक में आपकी गले की हर भी मारी ठीक हो जाए तॉंसलाइटिस ठीक होता है एक ही डोस, सिंगल डोस इन्फेक्शन ठीक हो जाता है गले का एक डोस गले की सूजन ठीक हो जाती है गले की खिच-किच दूर हो बहुत अच्छी दवा है आगे चलें गले और छाती से जुड़ी हुई खासी एक बीमारी है कफ इसकी सबसे अच्छी दवा एक तो हल्दी है दूद में हल्दी डाले के पीजिए ये बहुत अच्छी दवा है दूसरा हल्दी को शहद मिलाके चाटिए आदा चम्मच अद्रक अद्रक माने अद्रक का रस और आदा चम्मच शहद ऐसे बना दीजिए और दीजिए बहुत जिल्दी खासी ठीप होती है और हमारे घर में कई बार ऐसी हालत होती है कि खास्ते खास्ते चहरा लाल हो जाए ऐसी खासी में बहुत अच्छी दवा है आदा चम्मच अद्रक का रस लीजे आदा चम्मच पान का रस लीजे पान जो हम खाते हैं और आदा चम्मच शहर्द ये तीनों को हलका गरम करके ले लीजे तो खतरनाग खासी बहुत जंदी ठीक होती है बहुत खराब खासी है वूपिंग कफ जिसको कहते हैं वो तुरन ठीक हो जाते हैं और एक खासी की दवा है अनार के रस को गरम करके पीना ये खासी को बहुत जंदी ठीक करता है और एक अच्छी दवा है अमरूद है ना अमरूद इसको गरम करके खाना ये तुरन खासी को ठीक करता है ठंडा अमरूद खाये माने कच्चा ताजा तो ये खासी बढ़ा देता है लेकिन इसी अमरूद को सेख लो आग पर फिर खाओ तुरन खासी खतम करता है और खासी की एक दवा है काली मिर्च गोल मिर्च इसको मूँ में डाल लो चूस लो खासी ठीक हो जाती अद्रग का छोटा टुकला मूँ में चूस लो खासी ठीक हो जाती आगे चलें, छाती की कुछ बीमारियां हैं, दमा, अस्थमा, प्रंकियल अस्थमा, इसका एक इलाज है गाएमूत्र, आदा कपरूच पियो, ठीक हो जाएगा और दूसरा इलाज है दालचीनी पाउडर, शहद मिलाके गरम पानी के साथ लो, फुर्कुल ठीक है आगे चलें, पेट की कुछ बीमारियां हैं, एक तो सबसे खराब बीमारी है कपजियत, कौस्टिपेशन आप अगर कपजियत की बीमारी से परिशान हैं, तो आप रात को सोते समय, अजवाइन और गुड़, ये चबा के खाईए आदा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच गुड़, ये दोनों मिला लीजे, चबा चबा के खाईए, और पीचे से हलका गरम पानी पे लीजे, सुबह उठते ही पेट साफ हो दूसरी एक दवाइन, त्रिफला चूंग, आदा चम्मच त्रिफला चूंग, गरम पानी से रात को ले लीजे, सुबह उठते ही पेट साफ होगा तीसरी एक बहुत अच्छी दवाइन, अनार का रस, रोज एक कप अनार रस पी हैं, पेट साफ होगा चौती बहुत अच्छी दवाइन, अंगूर का रस, ये भी पेट साफ करें, और कुछ नहीं है, तो आपके घर में जो किशमिश है ना, किशमिश या मुनका, इसको रात को पानी में बिगो दीजे, दस बारे किशमिश हो या पांच-छे मुनके हो, रात को पानी में डाल द लीजे, सुबह उठकर चबा के खा लीजे, पीछे से पानी पे लीजे, ये भी कबजियत ठीक करें, और एक दो बीमारी है गंभीर, जैसे बवासी, अर्श, पाइल्स, हैमरोइड्स, फिस्चुला, फिशर, इन सब बीमारियों की सबसे अच्छी दवा है, मूली का रस ले लीजे, सबेरे ले लीजे, शाम को मत लेना, तो मूली के रस से बवासीर ठीक होता है, और दोनों बवासीर ठीक होता है, खूनी बवासीर और बादी बवासीर, और फिशर, और फिशुला भी ठीक हो जाता है, मूली के रस से, और बवासीर की दूसरी अच्छी दवा है अंगूर का रस, काला वाला अंगूर जब बजार में आता है, इसका एक कप रस कोई भी रोज पी ले, तो इससे बीसियों साल पुराना ववासी ठीक हो जाता है, अगर पेट में आपको डाइरिया हो जाए, डीसेंट्री हो जाए, दस्त लग जाए, तो इसकी बहुत अच्छ जीरा खाईए, जीरा, कच्छा जीरा आदा चम्मच चबा के खाईए, पीछे से गुनबुना पानी पी लीजे, एक खुराक में ही दस्त ठीक होते हैं, एक ही खुराक, दूसरी खुराक में ही लेनी पड़े, और एक अच्छी दवा है डाइरिया डीसेंट्री दस्त के पी लीजे, और उसमें नीबु निचोड़के तुरंत पी लीजे, दूद में नीबु निचोड़ें और पी जाएं उसको, जल्दी, क्योंकि दूद में नीबु डालते ही वो फटता है, तो फटने से पहले उसको पीना, ये डाइरिया डीसेंट्री दोनों ठीक करता है, औ तो इसके लिए बहुत अच्छी दवा है, सोट, हल्दी और मेथी, हल्दी, मेथी, सोट, तीनों बराबर मात्रा में लेना, सोट को पीस लेना पाउडर बनेगा, मेथी को पीस लेना पाउडर बनेगा, और हल्दी तो पिसा हुआ मिली जाएगा, तीनों सौसो ग्राम लेके आपस में मिला लो और इसका एक चमच सुबह खाली पेट गरम पानी से लेते जाओ तो घुटनों का दर्द कमर का दर्द सब ठीक करें और एक अच्छी दवा है कमर दर्द और घुटने दर्द के लिए वो है हार सिंगार के पत्ते का काढ़ा हार सिंगार एक पेड होता है उसको संस्कृत में परिजात कहते हैं हिंदी में हार सिंगार उडीसा वाले उसको गंगा शिवली कहते हैं उस पेड में सफेद छोटे छोटे फूल आते हैं और फूल की डंडी नारंगी रंकी होती हैं फूल में खुश्कू बहुत होती है और फूल रात को खिलते हैं सवेरे देखो तो जमीन पे पड़े हुए मिलते हैं वो हार सिंगार के पांच पत्ते तोड़ो पत्थर में पीस के चटनी बनाओ एक गिलास पानी में उसको इतना उबाल दो कि पानी आधा हो जाए फिर उसको ठंडा करके पीओ ये घुटनों के दर्द का गठिया का संधिवाद का सबसे अच्छा इलाज बीस-बीस साल से जो लोग परिशाने गठिया दर्द से उनको आप बताओगे दो महिने में ही ठीक होता है इस और ये जो पत्ते हैं ना हार सिंगार के इनको अगर आप इस्तेम जैसे इनसेफलाइटिस ब्रेंग मलेरिया जिसको कहते हैं ये सबी बुखार को ठीक करने की ताकत हार सिंगार के पत्तों में हैं पांच पत्ते तोड़ो पत्थर में पीसके चट्नी बनाओ एक गिलास पानी में इतना गरम करो पानी आधा हो जाए फिर इसको ठंडा करके प देना और गठिया रोग में इसको तीन महीने से जादा मत देना गठिया के रोग में तीन महीने तक लेना और बुखार में तीन ही दिन लेना चौथा दिन जरूरत नहीं है और बुखार की एक अच्छी दवा बताता हूं धनिया ये तुलसी पत्ता तुलसी पत्ता पंद्र बुखार की और एक अच्छी दवा है, नीम की गिलोई, नीम के पेड़ पर एक बेल आती है, उसको हम गिलोई कहते हैं, अम्रता कहते हैं, कोई लोग गुणुची कहते हैं, गुणुच भी कहते हैं, वो गिलोई को थोड़ा सा काटो, चाकू से, इतनी बड़ी डंडी उसकी, पत्थर पे पीस के एक गिलास पानी में उबाल दो और उबालना इतना है कि पानी आधा हो जाए फिर उसको पीलो ठंडा करें खराब से खराब बुखार में इसके परिनाम आते हैं मैं आपको बहुत बिनम्रता से लेकिन पक्का विश्वास करके कह रहा हूँ दसियों साल का मेरा तज़रबा है जो बुखार किसी दबा से ना उत्रे वो नीम की गिलोई से 100% उत्रेगा बड़े बड़े एंटिबायोटिक जब फेल हो जाते हैं बुखार में ये नीम की गिलोई कामाते हैं और आप इसको याद रखना हमेशा कई बार ऐसा होता है कि बुखार जब बहुत गहरा हो जाए तो शरीर में प्लैटलेट्स जो ब्लैड में हैं वो बहुत तेजी से गिरने लगते हैं प्लूबीस ही कम हो जाते हैं वाइट ब्लैड कॉर्पस कर्दी और मरने की हालत आ जाती है पेशेंट की उस समय आप अगर ये नीम की गिलोई का काड़ा दे दें तो मरता हुआ आत्मी जिंदा हो जाए इसलिए इसको अमृत और उशधी कहा गया है अमृता इसका नाम है और ये कहीं भी मिल जाती है आसानी से आप अपने घर में लगा सकते हैं नीम के पेड़ पर ये चड़े तो बहुत अच्छा है नहीं तो किसी भी तरह से इसको बढ़ा कर से और एक अच्छी दवा बताता हूँ गुटने के दर्द के लिए वो है चूना ये जो पान में हम खाते हैं पत्थर वाला ये चूना गठिया की और वाद की बहुत अच्छी दवा है गेहूं के दाने के बराबर चूना खाये गरम पानी में मिलाके या ताजा दही में नहीं तो दान गेहूं के दाने के बराबर चूना आदा कब दही में मिलाके रूच खा सकते हैं दाल मे खा सकते हैं, गरम पानी में ले सकते हैं, ये effective जानते हैं के Spondylitis नाम की खराब बीमारी है, वो चूने से बिलकुल ठीक होती है, बहुत जल्ली ठीक होती है जिनको Spondylitis हैं, उनको कहिए कि रोज गेहुं के दाने के बराबर चूना खाते रहते हैं तरीका क्या है आदा कब दही ताजा दही खटा नहीं होना चाहिए और डाल डाल जो हम रोज काते हैं उसमें मिला के नहीं तो गरम पानी में मिला के पी लेज़े यह चूना बहुत अच्छी दवा है हमारे धर के उन सब बच्चों के लिए जिनकी लंबाई नहीं बढ़ रही है अगर ऐसे बच्चे आपके घर में हैं जिनके बारी में आपको लगता है कि लंबाई नहीं बढ़ रही है इनको नियमित चूना खिला दीज़े गेहुं के दाने के बरावर साल पर खिला दीज़े, लंबाई बहुत बढ़ी है जो घर में ऐसे बच्चे हैं जिनकी बुद्धी कम है, मती मंद बच्चे जिनको हम कहते हैं mentally retarded, उन सब बच्चों की सबसे अच्छी दवा ये चूना, दो-तीन साल लगाता है और खिलाईए, क्यों के दाने के बरावर, दही में नहीं तो, पानी में नहीं तो दाले, हमारे घर में माताएं हैं, जिनकी उम होती हैं मासिक चक्रबंद होने से, उनकी सबसे अच्छी दवा ये चूना ही है, आप उनको कहिए रोज चूना खाएं, गेंगे दाने के बरावर, हमारी यहां बहुत सारी बेहने बैठी हैं, इस बात को ध्यान से सुने, घर में हमारी सबी बेहने और माताएं, जो मासिक ध धर्म समय से नहीं आता आता है, तो बहुत खून आता है, या उसमें कई बार समय बहुत लगता है, इन सब मासिक धर्म की बीमारियों में दर्द बहुत होता है, आप चूना खाएं, यहों के दाने के बरावर, दही में, नहीं तो दाल में, नहीं तो बिरम पानी में, यह ज अभी मरीजों के लिए जिनको पीलिया होता रहता है अकसर, जॉन्डिस, जिनको भी जॉन्डिस होता है, उनको आप गन्ये के रस में गेहूं के दाने के बराबर चूना मिलाके दीजिए, आदा गिलास गन्ये का रस गेहूं के दाने के बराबर चूना, बहुत जल्दी पीलि की संख्या एकदम निल है या बिल्कुल कम है उनको आप चूना खिलाइए दो-तीन साल चूना दीजिए उनको गन्य के रस्में वीर में शुक्राणों की संख्या बढ़ेगी ऐसी कई माताएं जिनके शरीर में अंडे नहीं बनते ऑविलेशन का उनका गड़बड़ी है उनको आप चूना खिलाइए बहुत जन्दी उनकी विमारी ठीक हो ये जो चूना है ना आपके रीड की हड़ी में कहीं कोई तकलीफ आजाए जैसे कई बार रीड की हड़ी का जो लंबर रीजन है इसमें गैप आजाता है L1, L2, L3, L4 के बीच में गैप आजाता है इसको ठीक कर चूने की सबसे जादा टाकट चूने चूने ऐगा आठीक हो अप ये पिजी का दर्ड है चूना खाइए ठीक हो पंजो में दर्ड है चूना खाये मजबूत हो जाएं ये एक चूना सब्तर बीमारियों में कामाता है सब्तर और ये ईश्वर ने हमें सबसे ज़्यादा दिया है सब्तर बीमारियों में कामाता है आप कभी भी इसको याद रखिए मैं सबको यही कहता रहता हूँ क्या आप चूना खाईए चूना लगाईए मत कभी किसी यह चूना लगाने के लिए नहीं है खाने के लिए और यह चूना हम खाएं तो दो ही बाते याद रखनी है पत्थर वाला खाना है पत्थर वाला चूना एक आता है एक सीव वाला भी आता है तो सीव वाला नहीं खाना पत्थरवाला और यही चूना है पत्थरवाला जो पान की दुकान में मिलता है तो वहां से आप कभी भी ले सकते हैं अगर यहां कोई किसान भाई बैठे हैं और जो गाए बहस पालते हैं वो मेरी बात बड़े ध्यान से सुनें कि गाए और भैस को हर दिन पानी में मिलाकर चूना दीजिए आप जैसे गाए एक बल्टी पानी पीती है उसमें गेहु के चार-पांस दाने के बरावर चूना गोल दीजिए वो पानी पिलाईए तो गाए का दूद बढ़ता चला जाता है रोज पिलाईए उसको चूने का पानी ऐसे भैस है आपके पास अगर भैस तो भैस को भी चूने का पानी पिलाईए उसका दूद बढ़ता चला जाता और अगर आपने लगाता है यह जारी रखा चूना गाए और भैस को तो दूद तो बढ़े गाई, दूद में घी बढ़ता जाता है, मक्षन बढ़ जाता है घी जादा मिलता है, गाई के दूद से, भैस के दूद से और एक बहुत अच्छी बात बताता हूँ कि गाई और भैस को आप लगातार अगर चूना देंगे तो वो बराबर समय से मा बनती है आपको मालूमें कई बार गाई और भैस मा नहीं बन पाती हम लगातार प्रयास करते हैं, वो गर्बधारन नहीं कर पाती और थोड़े दिन आप उनको चूना खिला दो, वो तुनंद गर्बधारन कर लेती चूना बाँजपन की सबसे अच्छी दवा है इनफर्टिलेटी, बाँजपन ये सबसे जल्दी चूने से ही ठीक होता है माताएं भी इस बात को सुने ध्यान से कैसी अगर कोई माताएं बहने हमारे घर में हैं जो मा नहीं बन पा रही है और इस तरहें से डॉक्टर ने उनकी जाच की है और डॉक्टर कहता है जी मेरे समझ में नहीं आता सब चीज तो नॉर्मल है फिर भी मा नहीं बन पा रहे है ऐसी किसी भी मा को लगाता है और चूना खिला दो बहुत जल्दी मा बनेंगे और माताएं मैंने ये बात मेरी हमेशा याद रखे है कि ऐसी कई माताएं होती है जो गर्वधरन तो कर लेती है लेकिन महीने दो महीने में गर्वपात हो जाता है कोई कारण हो सकता एक महीने में किसी का दो किसी का तीन महीने में गर्वपात हो जाता ऐसी सम माताओं को चूना खिलाईए कभी भी गर्वपात नहीं होगा और मेरा तो सम माताओं को ये कहना है कि जब भी कोई गर्ववती मा हो अपने घर में तो उसको हर दिन चूना खिलाईए ताकि गर्वपात नहों और बच्चा स्वस्थ हो तो ये चूना कैसे खिलाएंगे, गेहूं के दाने के बरावर चूना, एक कब अनार के रस में मिलाके पिलाना, मा को, गर्बवती मा को चूना चाहिए अनार के रस के साथ, क्यों, अनार का ही रस क्यों, अनार के रस में सबसे ज़्यादा आइरन होता है, लोहा, और चूने में सबसे ज़्यादा कैल्शियम होता है और गर्बबती मा को आईरन और कैल्शियम इन्हीं दो तत्वों की सबसे ज़्यादा आवश्यक्ता होती है तो अनार कर असे एक कप ले ले और चूना गेहूं के दाने के बराबर हर गर्बती मा को नो महीने तक दे दीजे आप सुबह खाली पे होगी, तो चार फाइदे होगे इसके, पहला फाइदा होगा कि बच्चे के जनम के समय माँ और बच्चे को कोई तकलीफ नहीं होगी, दूसरा फाइदा क्या होगा, बच्चा जो पैदा होगा, वो बहुत हेल्थी होगा, बहुत स्वस्थ होगा, और त उसकी IQ लेवल बहुत उची रहती है। और चौथा सबसे बड़ा फाइदा ये होता है कि वो बच्चा जीवन में कभी भी किसी गंभीर बीमारी से परिशान नहीं होगा। बस हमें क्या करना है? हर गर्वती मा को एक कप अनार का रस और गेहूं के दानी के बराबर चूना मिलाके पिलाते हैं। मैंने देखा जितनी माताओं ने अनार का रस और चूना लिया नौ महीने, किसी को आपरेशन नहीं कराना पड़ा। सबकी डिलिवरी नौर्मल डिलिवरी हो। और बच्चा सभी का स्वस्थ और तंद्रुस और वो बहुत होश्यार और इंटेलीजन और जीवन में बीमार ना पड़े। ऐसी बड़िया परिणाम हमें मिलते हैं, अगर किसी मा को हम चूना खिलाएं, तो आप ये चूने के बारे में याद रखिए, ये बहुत कीमती दवा है, हालां कि इसकी कॉस्ट कम है, लेकिन वैल्यू बहुत है इसा, सस्ता मिलता है, पचास पैसे में इतना चूना मिल एक सावधनी है इसमें, जिनको पत्थरी की बीमारी है, जिनको गॉल्ब्रेडर स्टोन है, वो चूना खाएं, जिनको किड्नी स्टोन है, वो चूना खाएं, जिनको मूत्रपिंड में पत्थर है, वो चूना खाएं, बाकी सब खाएं अब आप पूछेंगे अगर ये पत्री की वीमारी है तो इसकी भी दवा बता दो अगर आपको गॉल ब्रेडर पित्थ की थैली में पत्री है तो इसकी सबसे अच्छी दवा है सेव का रस पीए सेव जो बजार में मिलता है इसका एक कप रस रोज पीना खाली पेट सुबह छे से आठ मेने में पित्थ की थैली की पत्री गल जाए और अगर मुत्र पिंड में पत्री है किड्नी में पत्री है तो इसके लिए गो मुत्र पीना रोज आधा कर तो मुत्र पिंड की पत्री गल के निकल जाए अब मैंने इतने सारे इलाज आपको बता दिये सिर्फ इस उम्मीद में कि आप ये दूसरों को बताएंगे और आप ये सब को बताएंगे तो हर व्यक्ति स्वस्थ और निरोगी रहने का आसानी से कोई न कोई उपाए अपने जीवन में अपनाएगा और हर्व्यक्ति स्वास्थो निरोगी हो जाए यही हमारा उद्देश्य है। हर्व्यक्ति को यह आयुरुवेद के बारे में थोड़ा बता रहे हैं। आपको अगर और जादा यह चाहिए ग्यान तो आप इसको ले सकते हैं। हमारा आस्था चैनल है। इस पर रोज शाम को नौ बजे से दस बजेता के एक कारिक्रम आता है। उसका नाम है आयुरुवेद एवं जीवन दर्शन। यह कारिक्रम आप रोज देखें। रात को नौ बजे से दस बजेता। और यही कारिक्रम सुबह साड़े साथ से साड़े आठ दुबार आता है। इस कारिक्रम में हम बताते हैं कि क्या-क्या ओशदियां हैं जो आपके घर में हैं, घर के आसपास में हैं और कितनी बीमारियां उनसे आप ठीक कर सकते। अगर यह कारिक्रम आप रोज देखेंगे तो यह पक्की बात है कि आपको कोई एलोपेथी दवा खाने की जरूरत नहीं पड़ी। हमने इस विशे पर एक पुस्तक भी बनाईए, उसका नाम है जड़ी बूटी रहसे। यह पुस्तक हमारे पतंजली चिकित साले में मिल जाती है। राइगड में हमारा पतंजली चिकित साले है, आप कभी भी वहां चले जाएए और यह पुस्तक ले लीजए। जड़ी बूटी रहसे। इसमें हजारों दवाओं का ग्यान दिया हुआ है। मैंने तो थोड़ी सी बताई हैं, लेकिन इस पुस्तक के माद्यम से आप हजारों दवाओं की जानकरी ले सकते हैं। और एक छोटी सी बात और हम कहना चाहते हैं आप से, कि आप जो कुछ इस पुस्तक से प्राप्त करें, वो दूसरों को बताते हैं। क्योंकि ग्यान की यही भारत में परमपरा है, हमने कहीं से लिया और दूसरों को दिया, फिर उन्होंने दूसरों को दिया। ग्यान को जितना फैलाएंगे उतना बढ़ेगा और देश का उससे जादा लाब होगा। एक छोटी सी बात और कहनी है आपसे कि भारत स्वाब इमान का ये तो पहला उद्देश है कि हर व्यक्ति को स्वस्त बनाना निरूप बनाना इसके लिए हम ये आयरुवेद का योग प्राणायाम का कारी करना है दूसरा उद्देश है भारत की समस्याओं को मिटाना हमारी गरीबी की समस्या है जो बहुत बहेंकर है आज़ादी के चौसर साल की बाद भारत में 84 करोड लोग गरीब है जो एक दिन में 20 रुपई भी खर्च नहीं कर सकते और ये हमारी आबादी का लगबग 77 प्रतिशत है तो हम ये गरीबी दूर करना चाहते हैं बेरोजगारी भी बहुत है भारत में 70 करोड नौजवान है उनमें से 60 करोड 50 लाक बेरोजगार सिर्फ 5 करोड नौजवानों को काम मिला हुआ है पूरे देश तो बेकारी भी बहुत है महंगाई भी बहुत है तो आप बोलेंगे ये गरीबी बेकारी महगाई कैसे दूर होगी इसके लिए हमने एक लक्ष तै किया है कि भारत में जो ब्रश्टाचार हो रहा है जो लूट खोरी मची हुई है इसको रोक पाएं अगर हम तो गरीबी बेकारी ठीक होगी दूर होगी ब्रश्टाचार हमारे यहां भेंकर है आप रोज अखवार देखें और हर दिन टेलिविजन समाचार सुने तो हर दो तिन दिन में कोई न कोई गोटाला कोई न कोई ब्रश्टाचार होता ही रहता है अभी थोड़े दिन पहले एक बहुत बड़ा करोन का चूना लगा दिया और तीन साल और छे महीने से वो ये घोटाला कर रहा था और राजा कहता है कि मैंने ये सब कुछ प्रधान मंतरी को बता के किया है वो कहता है कि सब बात प्रधान मंतरी को बताई थी मैंने और प्रधान मंत्री की इतनी हिम्मत नहीं कि तीन साल और छे महीने जो घोटाला करने वाला मंत्री उसको निकाल सके मंत्री मंडल से इतना बड़ा घोटाला आज़ादी के इतिहास में पहली बार हुआ एक लाग शेट्र हजार करोड इतनी बड़ी रकम है कि अगर इससे सोना खरीद लिया जाए तो छटीस गड़ राज्जी के हरे गाउं की सड़क पर दस मिलिमीटर मोटाई की सोने की परत बिचा सके अगर एक लाग शेट्र हजार करोड का सोना खरीद लिया जाए तो छटीस गड़ के जितने परिवार हैं हर एक परिवार को दस किलोग्राम सोना दान में दिया जा सकते एक लाग चेहतर हजार करोड की रकम तो आपको लिखने में भी तकलीफ आएगी क्योंकि कैलकुलेटर फेल हो जाता इसमें कैलकुलेटर में बारे अंक आते हैं इसमें बारे से जादा अंक है इतना बड़ा गोटाला इसके पहले थोड़े दिन पर एक गोटाला हो गया कॉमन वेल्थ खेल गोटाला सबत्तर हजार करोग कॉमन वेल्थ खेल गोटाला इतना जबरजस्त है कभी तो हसी आती है मुझे ये कॉमन वेल्थ खेल क्या है ये वो खेल हैं जिनको दुनिया के 71 देश खेलते हैं और ये सारे 71 देशों को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया था तो ये 71 देश अपनी गुलामी को याद करने के लिए हर चार साल में ये खेल खेलते हैं दुनिया में ऐसे मूर्ख लोग देखे हैं जो गुलामी को याद करते हैं और वो भी बहुत बड़े समारोख के साथ भव्य समारोख करके गुलामी को याद करते हैं कि हाँ अंग्रेजों ने हमें गुलाम बनाया था उनकी महरानी, वो महरानी कोई बुलाते हैं ये खेलों के उदगाटन की, बिना महरानी के आए खेल का उदगाटन नहीं होता, इस बार तो भला हुआ महरानी बीमार पड़ गई तो उसका बेटा आया, लेकिन बुलाया उसी के परिवार को, जिनोंने जिन्दगी पर हमारे उपर लाते मारी हैं, गालियां दी हैं हमको, तड़ पाया, परिशान किया, उनी के घर खांदान वालों को बुला के कहते हैं, जंडा फेराओं, खेल शुरू कराओं, ये गुलामी की गजब इन्दगा, और इन खेलों में महरानी आती है न, उसके पहले उसका डंडा आता है, महरानी का डंडा, उसको कहते हैं, क्वीन्स बेटन्स, अब अंग्रेजी में कह देते हैं, क्वीन्स बेटन्स हिंडी में, उसका मतलब है, महरानी का डंडा, वो आता है, और 71 देशों में घुमाया जाता है, तो ये इस बार भी हुआ, महरानी का डंडा आया, और उसी में सबसे बड़ा गोटा लाग हुआ है, क्योंकि महरानी का डंडा जितने रुपए में लंदन से भारत आया, उतने रुपए को मैंने जोडा, तो उसमें सौ सोने के डंडे बना सकते थे, ऐसा गोटा लागा, ये कॉमन वेल्थ गोटाला तो विचितर है, खेल आयोजन करने वाली समीती ने, माई किराई पे लिया, तो माई का इतना पैसा दिया किराई का, जितने में सेकड़ों माई ख़री दे जा सके, कुरसी किराई पे लिया, तो इतना पैसा दिया, कि सेकड़ों एसी लगाए जा सके, और जिन नेताओं ने ये किया वो भी बेइमान सुरेश कलमाडी and company वो कहते हैं कि जी हमने कुछ गलत नहीं किया CBC का कहना है कि गोटाला हुआ CBI का कहना है गोटाला हुआ Controller and Auditor General of India का कहना है गोटाला हुआ और जिन्होंने किया वो कहते हैं हमने कुछ गोटाला नहीं कि आकड़े बताते हैं कि इस पूरे commonwealth खेल में 78,000 करोड रुपए खर्च हुए और संस्थाओं का कहना है जो जाच कर रही है गोटाले की ये वास्तम में खर्चा 8,000 करोड का हुआ 70,000 करोड रुपए तो नेता और अधिकारियों ने बंदर बाट करके खा लिए ऐसे ये हमारे याँ गोटाले होते हैं थोड़े दिन पहले और एक गोटाला हो गया आदर शाउट सिंग सुसाइटी गोटाला बारत के कारगिल के शहीदों के परिवारी जनों के लिए घर बनाएं और महा ब्रश्ट और बेईमान नेता वो घरों में कबजा करके पैठ रहे शरम नहीं आती इन नेताओं को गैंडे की मोटी खाल से भी ज़्यादा ये जो है ना बेशरम हो गया ये शहीदों के लिए कारगिल के शहीदों के परिवारी जनों के लिए घर बन रहे ह। उस पे कबजा करके पैठ रहे हैं बहुत मुश्किल है और ये जो घोटाले रोज रोज होते अभी दो दिन से पता चल रहा और एक घोटाला हो गया हमारे हां फुर्जी का लोन बाटा जाता है फुर्जी लोन इसको शेयर बजार में लगा देते हैं और पैसे ले देके घुस ले देके ये सब चलता है ये सारे घोटाले करते क्या हैं आपके खून पसीने की कमाई का पैसा मेरे खून पसीने की कमाई का पैसा इसको लूटा जाता है और ये घोटालों को देखकर अब ऐसा लगता है कि भारत में लोक तंत्र नहीं लूट तंत्र चल रहा है जिसको देखो वही लूट रहा है इस इसकेंडल, जीप खरी दी गई, लेकिन कागच पर वास्तम में नहीं, पैसे दे दिये, जीप नहीं आई, और उसका नुकसान उठाया भारत की सेना, पिस्तॉल खरी दी गई सेना के लिए, बहुत बड़ा इसकेंडल हुआ था पिस्तॉल इसकेंडल, चैक पिस्तॉल क्योंकि बंदूक नहीं थी, पिस्तॉल नहीं, वो कागच पर खरी दी गई, और ऐसे घोटाले होते ही रहे, कभी नागरवाला सकेंडल, कभी मूंदला सकेंडल, होते ही रहे, हमने इन सारे घोटालों के आंकड़े कठे किये, और दस्ताविज तो पता चला, कि अब तक 64 सा और ये सारी रकम ब्रश्ट, नेता और अधिकारियों ने लूट कर विदेशी बैंकों में जमा कर रखी है, इस रकम का 280,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, होकर धन भारत से बाहर ले गए हैं सारे ब्रश नेता इसी पैसे को वापस भारत में लाना है और इसको भारत की राश्ट्रिय संपत्ती बनाना है और इसी पैसे से गरीबी और बेरोजगारी को मिटाना है और भारत की समस्याओं का समाधान करना है आप पूछेंगे ये धन कैसे वापस आ सकता है इसको वापस लाने के तीन रास्ते पहला रास्ता है हम भारत के सुप्रीम कोट में एक मुकदमा करें जिसको पब्लिक इंट्रेस्पिटिशन कहा जाता है और सुप्रीम कोट उस मुकदमे पर फैसला दे कि जितना पैसा विदेशी बैंकों में जमा है वो भारत की राष्ट्वी ये संपत्ति है तो ये सारा धन वापस आ जाएगा उन बैंकों से दूसरा रास्ता है भारत के संसद में एक प्रस्ताव पारित कराया जाए और उसमें ये कहा जाए कि जितना धन विदेशी बैंकों में भारत से लूट कर भेजा गया वो सारा भारत की राष्ट्र ये संपत्ति है और संसदिय प्रस्ताव पास कर दे तो भी ये धन वापस आ जाए और तीसरा और आखरी रास्ता है कि हम भारत देश की तरफ से संयुक्त राष्ट्र महासंग के साथ एक संधी करें एक समझोता करें और वो समझोता इस 340 लाग करोड रुपई के बारे में हो तो संयुक्त राष्ट्र महासंग खुद इस पैसे को हमें वापस दिलवा सकता है क और इसी संयुक्त राष्ट ने अभी थोड़े दिन पहले अमेरिका को ऐसा पैसा दिलवाया। अमेरिका में भी घुटाले होते हैं और उनका पैसा भी विदेशी बैंकों में, स्विस बैंकों में जमा था। तो बराक उबामा ने अपने देश की तरफ से संक्त राष्ट संदीगी और 780 अरफ डॉलर उन्होंने वापस ले लिया स्विस बैंकों से। बराक उबामा अगर ये कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। तो हमने भारत स्वाविमान की तरफ से एक संक्ल्प लिया है और उसी के तहट सुप्रीम कोट में एक मुकदमा दाखिल करवाया है और हमारा मुकदमा भारत के सबसे मشہور वकील राम जेट मलानी ने किया है और खुशी की बात है कि हमारा मुकदमा सुईकार हो गया है और इस मुकदमे पर सुप्रीम कोट ने सरकार को कहा है कि जल्दी से सरकार सुप्रीम कोट को ये बताए कि दुनिया के किस देश की बैंकों में किसका कितना पैसा है। में ये अपील करेंगे कि सारे धनकों भारत की राष्ट्रीय संपत्ति गोशित कर दिया जाए और ये पूरा पैसा वापस मंगा लिया जाए हमें उमीद है कि हम ये कर पाएंगे आप सबका सहयोग रहे इश्वर की करपा बनी रहे और सद्गुरुओं का अशिरवाद रहे त तो अच्छी बात है वो विरोध ना करें तो प्रस्ताव पास हो जाएंगे प्रस्ताव पास हुआ तो कानून बन जाएगा कानून बना तो पैसे आ जाएंगे अगर संसद में विरोध हुआ तो भी और प्रस्ताव पास हुआ तो भी हमारा ही फाइदा है हमारे दोनों हाथ प्रस्ताव पास हुआ तो कानून बना पैसे आ गए नहीं पास हुआ तो देश देखेगा कि बेइमान और हरामी कौन कौन है जो विरोध कर रहा है फिर हम क्या करेंगे अगर प्रस्ताव पास नहीं हुआ तो सन 2014 में लोकसभा का चुनाव आएगा तब सारे देश के चुनाव छेत्रों में घूंगों कर हम उन नेताओं को हराएंगे जिनोंने ये प्रस्ताव पास नहीं होने दिया और उनकी जगे इमांदार सांसदों को चुन कर लाएंगे संसद और हमारी तैयारी है कि 2014 में 400 इमांदार सांसदों को हम इस देश में से चुन कर लाएंगे आप बोलेंगे 400, हाँ 400 वारत में परंपुजनी स्वामी रामदेkt जी जिन्नोंने यह अभियान शुरू किया उनके साथ भारत के 70 बड़े-बड़े संतों ने सह्योग देने का संकल्प कर लिया है एक बहुत बढ़े संते परंपुजनी स्वामी सत्त्मित्रानंद गिरी एक बहुत बड़े संतें परंपुजनी स्वामी अवदेशानिंद गिरी, एक बहुत बड़े संतें परंपुजनी स्वामी जैंद्र सरस्वती, एक बहुत बड़े संतें परंपुजनी स्वामी गोविंद देव गिरी, एक बहुत बड़े संतें परंपुजनी मुरारी बाप एक बहुत बड़े संतें परंपुजनी सुधान्शु महराई, एक बहुत बड़े संत तुल्ली व्यक्ति हैं, डॉक्टर प्रणव पंडिया, गाहित्री परिवार, ऐसे सब्तर बड़े-बड़े संगठन और संतों सन्यासियों ने तै कर लिया है, कि पानी अब सिर से गुज ब्रश्टाचार के खात्मे के लिए, ये सारे संत 2014 में, एक एक संसदिय छित्र में जाएंगे, और 400 तो क्या 500 संसदों को ये जितर लाईए, क्योंकि ये जो संत है न, इनके सारे भक्तों की संक्या एक दिन मैंने जोड़ी, तो इनके भक्त इतने हैं पूरे देश में, कि व काम, आसानी से होगा, संतों की आशीरबाद से ये काम होगा, 514 संसद जीत गए तो पारलिमेंट में, एक मिनट में बिल पास होगा, 340 लाग करोड़ आ जाएंगे, और ये धन इतना है, 340 लाग करोड़ का सोना खरीद लिया जाए, तो भारत के 25 करोड़ परिवारों में हर एक को 100 किलोग्राम सोना दिया जा सकता है, एक एक कुंटल सोना हर परिवार को दे सकता है, यतना बड़ा धन है, और इसी धन से भारत की गरीबी बेकारी मिटा सकते हैं, इसकी योजना हमने बनाई है, हर भारत के गाउं में 100-100 उद्योग लगाएंगे, जैसे जिन गाउं म कपास पैदा होती है, वहाँ खादी उद्योग लगाएंगे, जिन गाउं में गाए हैं, वहाँ मूतर इकठा करके गो मूतर की दवाओं का उद्योग लगाएंगे, जिन गाउं में गाए बेल भेंस गोवर है, उनका उसमें गैस निकलती है, मीथेन, उसके प्लांट गैस को सिलिंडर में नभें चलेगी घर का खेना सिल बनेगा बिज्श्ली बनेगी जर गाऊं में आलो के चिपस बनवाएंगे लिभाज डामाटर सॉस बनेगा जहां आम पैदा होता है आमला पैदा होता है हन्य चीज और एक जीज और सभी उद्योगौ को लगाने में 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कि विवस्था करेंगे कुल खर्चा तीस लाग करोड आएगा और शहरों का विकास करेंगे तो और दस लाग करोड खर्च होगा कुल चालीस लाग करोड में पूरे देश का विकास हो जाए गरीबी खतम होगी बेकारी खतम होगी सब जगे समरुद्धी आ जाएगी सुखा ज और अनंतकाल तक भारत देश के बजट को हम बना सकेंगे बिना एक पैसा टैक्स लिए हुए। वो मिलेगा 16 रुपई का एक लीटर डीजल जो 40 रुपई का है वो मिलेगा 7.5 रुपई का एक लीटर केरोसिन जो 20 रुपई का है वो मिलेगा 3 रुपई का एक किलो नमक जो 8 रुपई का है वो मिलेगा 50 पैसे का एक सीमेंट का बुरा जो अभी 500 का आता है वो मिलेगा 72 रु आपका बेटा या बेटी IIT में इंजिनिरिंग पढ़े तो 5 लाग खर्च होता है 5 साल में, टैक्स खतम होने के बाद 70,000 में ही पढ़ाई पूरी होगी, MBBS, MD अभी 40 लाग में होता है, टैक्स खतम होने के बाद वो 4 लाग में हो जाएगा, हर चीज सस्ती होगी, पढ़ाई सस घर बनाना सस्ता होगा, घर में रहना सस्ता होगा, तो लोगों का घर खर्च बचेगा, तो आमंदनी बढ़ेगी, तो देश की आमंदनी बढ़ेगी, और हम भारत को धीरे-धीरे दुनिया के सबसे अच्छे देशों में ले आएगे, और एक बड़ा काम होगा, जब सारे टैक्स हम ख़तम करेंगे न तो बेहिमानी ख़तम हो जाएगी, सब इमांदर हो जाएगी। इंकम टैक्स नहीं होगा तो black money नहीं होगा, black money नहीं होगा तो कोई गोटाला प्रष्टाचार नहीं होगा। आज हमारे देश में सारी बहिमानी शुरू होती है काले धन से काला धन ही नहीं होगा तो बहिमानी सवाल ही नहीं होता और फिर कोई करेगा अगर बहिमानी तो उसके लिए कठोर कानून बनवाएंगे कि जिसने बेईमानी की पैसे खाये रिश्वत लिया तीन मैने में उसको फासी की सजा और दो चार दस नेताओं को जिस दिन फासी पे लटका देंगे उसी दिन सारा देश तुदर जाएगा और एक बड़ा काम करना है कि भारत की बहुत सारी जमीन चीन के कपजे में है करीब 72,000 वर्ग में लिए वापस लेनी है भारत का एक तिहाई कश्मीर पाकिस्तान के कपजे में है ये भी वापस लेना अब इसके लिए क्या करेंगे इसके लिए हमारे पड़ोसी सब्तर देश है इनकी मदद लेंगे बंगला देश है, नेपाल है, बर्मा है, भूटान है, मियानमार है, मलेशिया, इंडोनेशिया, अफरीका ऐसे सब्तर देश हैं भारत के पड़ोसी इनकी हम मदद करेंगे ताकि ये हमारी मदद करें और इन देशों की मदद कैसे करेंगे, अपने पास पैसे बहुत हैं, हर साल 30 लाग करोड की आमंदनी है, खर्चा अपना 11 लाग करोड का है, हर साल अपने देश में बचने वाला है करीब-करीब 19 लाग करो, उसका क्या करेंगे? तो उसको पड़ोसी देशों में बाटे के, कर्ज के रूप में देंगे, उनकी मदद करेंगे साहिता के रूप में, पाकिस्तान की कोई मदद नहीं करेंगे, बाकी सब की करेंगे, चाइना की भी नहीं करेंगे, और इन देशों को अगर हम थोड़ा धन देंगे, उनकी गर तो चाइना वापस करेगा, नहीं तो ये 70 देश चाइना के खिलाफ प्रतिबंद लगाएंगे, और वो प्रतिबंद होगा, कि चाइना का माल आना बंद कर देंगे, दुनिया के 70 देश हो, फिर चाइना सरेंडर करेगा और जमीन वापस देगा, और एक दूसरा काम करना है, कि पाकिस्तान में जहां आतंकवादियों की ट्रेनिंग चल रही है, उन सारे अड़ों को बं गिलाके द्वस्त करना है, और इस काम के लिए इन 70 देशों की सेना बेजेगे, अकेला भारत नहीं करेगा ये काम, 70 देश मिलके करेंगे, ताकि पाकिस्तान चीचू ना करे जा, भारत करेगा तो वो चिल लाएगा, 70 देश करेंगे तो चुप बैठेगा, इस समय आपको मालूम है, अफगानिस्तान में 70 देशों की सेना लड़ रही है, कोई पाकिस्तान में जाके लड़ेगी है, और पाकिस्तान से जमीन लेके, आतंकवादी अड़ों को खतम करके, ची अंग्रेजों ने हमारा कोहिमूर हिरा लोटा है, अंग्रेजों ने हमारा सोने का सिंघासन लोटा है, अंग्रेजों ने हमारे देश में से सोना लोटा है, एक अंग्रेज आया था रोबर्ट कलाइब, पानी के 900 जहाज भर के सोना लोट ले गया यहां से, यही सोना अगर वापस हम ले आए तो ये साड़े चार सो लाग करोड का है और इस सोने को वापस लाने के लिए अंतर राश्ट्री अदालत में हम एक मुकदमा करने की तयारी कर रहे हैं अंग्रेजों के खिलाफ उसके कई सारे प्रमान हम ने इकठे किये हैं और इस मुकदमे को हम जीत कर या नहीं सोने का शेर हो जाए दो बड़ी करांगती भारत में होंगी पहली करांगती होगी कि भारत का रूपया अमेरिका के डॉलर से 50 गुना जादा ताकत पर हो जाएगा आज एक डॉलर में 45 रुपए हैं फिर एक रुपए में 5 डॉलर आएंगे और जब भारत का वापस आजाएं क्योंकि ये अमेरिका भागे थे एक डॉलर 50 रुपए के लालच में फिर एक रुपए में 5 डॉलर हुआ तो ये वापस आएंगे सब और ये वापस आएंगे तो इनकी गुद्धी इनका दिमाग वापस आएगा उससे नई नई मशीने बनेगी नई टेक् अमेरिका में एमाईटी है मैसाचुसेट इंसिटूट अफ टेक्नॉलजी वहां 30 प्रतिशत वग्यानिक भारत के हैं अगर ये आजाएं वापस तो हम एमाईटी अपना बनाएंगे तो नई संस्थाएं बनाएंगे नई टेक्नॉलोजी बनेगी नई मशीने बनेगी पहले ब्रेन ब्रेन हुआ अब ब्रेन गेंगा पूजी हमारे पास है उत्पादन करेंगे एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे और सारी दुनिया में और चाजाएंगे बविश्य में हमारा देश है कि भारत विश्युगुरू बने जगत गुरुँ बने सोने का शेर बने संरुद्ध बारत की गरीबी बेरोजगारी भुकमरी सम मिट जाए गर बुराईयां हमारी खतम हो जाए ऐसा स्वस्त सुन्दर सम्रुद्ध भारत बनाना है इसी के लिए ये भारत स्वाभिमान का अंदोलन है आप से इसमें थोड़ी मदद चाहिए आप बोलेंगे क्या मदद चाहिए भ भी इसमें जोड़ जाए आप जोड़ेंगे तो क्या करना है मात्र 11 रुपए दान देकर आप भारत स्वाभिमान के सदस्य बन सकते हैं और इसके लिए हमने सभी पदादिकारी और हमारे योग सिक्षकों को रसीदे दी हुई हैं आप किसी भी पदादिकारी से रसीदे ले लीजे और उनसे मांगिए कि हमें 11 रुपए का सदस्य बनाओ वो बनाईंगे आप इसमें जोड़ जाएंगे ऐसे 15 से 20 करोड नावरिकों को जोड़ने का लक्ष है और राएगर जिले में 10 से 15 लाख भारत वासियों को हमें सदस्य बनाना है और इसी कारी के लिए सामिल हो हजारों की संख्या में आए और परमपुजनी स्वामी जी के सामने आप सबस्य बनने की घोशना करें तो आपको भी आनंद होगा उन्हें भी आनंद होगा और मैं आखरी बात यह कहना चाहता हूं कि यह पूरा अंदोलन एक सन्यासी ने शुरू किया है और सन्यास परमपुजनी स्वामी रामदेव जी और फिर उन्होंने एक संकल्प लिया है कि अब भारत को विश्व गुरू बनाना है जगत गुरू बनाना है सोने का शेर बनाना है समर्द शाली बैववशाली बनाना है अब इसी संकल्प को पूरा करने के लिए इश्वर ने आपको बेजा है मुझे बेजा है कई बार मुझे लगता है कि आप और में शायद 1857 के बिछुडे हुए क्रांतिकारियों की ही आत्माये हैं जो फिर से ये जनम लेकर आई है और इस जीवन को सफल बनाने के लिए इस आंदोलन में आने हैं आप सब इस आंदोलन में जुड़े और हम सब एक सन्यासी के सिपाही बने हम एक सन्यासी के सहयोगी बने और इश्वर की बनाई गई इस योजना में अपना पूरा सक्रिय योगदान करें यही भावना लेकर में आपके बीच आया आप सबी सज़से बनेंगे और दूसरों को सज़से बनाइंगे ऐसी मेरी आप से बिनमर कातना है और परमपुजनी स्वामी जी का कारिक्रम जब यहां जन्वरी में होगा आप सब पूरी ताकत के साथ उसमें आएंगे यह कहकर आपका बहुत आबार व्यक्त करता हूँ धन्नी बाद देता हूँ। चलते चलते हम बोलेंगे भारत माता की जैए।